ठीक है। अच्छा इसमें बस बता दो इसमें कहाँ से क्या करना है, पहले बता दो इसका कहाँ है पेन।
कलर है सर पेन।
अरे कलर चेंज करना ना मुझे, वाइट कलर चाहिए, यहाँ पर आ जाएगा ना।
हाँ।
ठीक है चलो स्टार्ट करो। हो गया? हाँ जी बच्चों, वॉइस चेक करो, सही आ रही है? हाँ जी बच्चों, गुड इवनिंग। तो बेसिकली ये चैप्टर बायोमोलिक्यूल सबसे मतलब कि एक टफेस्ट चैप्टर रिगार्डिंग रटने के रिगार्डिंग से, समझने के रिगार्डिंग से उसको डिस्कस करना। और 65 क्वेश्चंस है पिछले पाँच सालों के, दो बीस इक्कीस बाईस तेईस चार सालों के 65 क्वेश्चंस है और दो घंटे हैं मेरे पास, तो थोड़ा सा डिस्कशन करना चैलेंजिंग रहेगा in terms of complexity of questions, क्योंकि बड़े बड़े स्ट्रक्चर ड्रॉ करने पड़ते हैं आंसर को समझाने के लिए, जो कि इतने कम स्पैन में और स्पैन ऑफ टाइम में पॉसिबल नहीं हो पाता। बट स्टिल है ना, I will try my best to explain each and every question. तो देखें इसमें क्या है, इसमें बेसिकली जस्ट मिनट स्टार्ट करें। uh, ऐसा है बच्चों की uh, सबसे पहला क्वेश्चन है which of following statement is correct regarding this. तो एक काम करते हैं ना, ग्लूकोनिक एसिड के बारे में स्टेटमेंट लिखा, ग्लूकोनिक एसिड के बारे में। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि ग्लूकोज ये होता है, ये ग्लूकोज है, और ग्लूकोज में बेसिकली ये OH राइट में है, बाकी OH नंबर तीन OH लेफ्ट में है, बाकी OH राइट में है। जब हम इसका करते हैं ऑक्सीडेशन ब्रोमीन वाटर के प्रेजेंस में, तो हमें मिलता है ग्लूकोनिक एसिड। तो ये बच्चों ये ग्लूकोनिक एसिड है। तो बेसिकली आप चेक कर सकते हो, आपने एल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन किया, क्या बनाया, कार्बोक्सिलिक एसिड, बाकी कोई भी ग्रुप ऑक्सीडेज नहीं होगा ब्रोमीन वाटर की प्रेजेंस में, तो ये आपका जो होगा ये बनेगा ग्लूकोनिक एसिड। तो इस टाइप से आप चेक कीजिए। तो ग्लूकोनिक एसिड क्या है बेसिकली, ये ग्लूकोनिक एसिड है। अब मुझे बताएँ क्या इससे एसिटल पॉसिबल है क्या, हेमिएसिटल पॉसिबल है क्या? बिल्कुल नहीं, क्योंकि हेमिएसिटल या एसिटल बनने के लिए आपको एल्डिहाइड कीटोन ग्रुप की रिक्वायरमेंट होती है, उसकी रिएक्शन करवाते हैं अल्कोहल के साथ। तो इसमें ऐसा अल्कोहल तो है but aldehyde ketone group present नहीं है, तो ऑप्शन फर्स्ट भी गलत हो जाएगा इसमें। और क्या ये पार्शियल ऑक्सीडेशन है क्या? Yes, it is a partial oxidation, क्योंकि आप इस अल्कोहल का ऑक्सीजन नहीं कर रहे हो, आप सिर्फ एल्डिहाइड का ऑक्सीजन कर रहे हो, तो ये पार्शियल ऑक्सीडेशन है। दोनों ग्रुप का ऑक्सीजन होता है तो हम बोलते हैं कंप्लीट ऑक्सीडेशन, जो कि इस एच एन ओ थ्री की प्रेजेंस में होता है। अच्छा, gluconic acid obtained by oxidation, yes, ये स्टेटमेंट, हाँ ये स्टेटमेंट गलत है बेसिकली, क्योंकि ग्लूकोनिक एसिड कब कब मिलेगा, जब आप इसका पार्शियल ऑक्सीजन करोगे, सिर्फ इसको ऑक्सीजन करना है, इसको नहीं करना है, राइट। और इसका मतलब हमसे पूछा गया कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, सेकंड ऑप्शन ही करेक्ट है। थर्ड स्टेटमेंट में नजर डालो, क्या ग्लूकोनिक एसिड डाइकार्बोक्सिलिक एसिड है क्या? बिल्कुल नहीं, मोनोकार्बोक्सिलिक एसिड है। दोनों का ऑक्सीजन करते हैं ना तो आपको मिलता ग्लूकैरिक एसिड मिलता, ग्लूकोनिक नहीं बोलते उसको, ग्लूकैरिक बोलते हैं, राइट। एनीवे, तो this is the correct statement of this question. Next question पे आते हैं बच्चों, समय कम, क्वेश्चन बहुत ज्यादा है, लेंथी क्वेश्चन है, तो थोड़ा जल्दी करने की कोशिश करूंगा। Which of the following statement is not true for the glucose? तो बताएं, uh, जस्ट मिनट बेटा, एक मिनट होल्ड रखना यार, ये मैं स्वेटर चेंज कर लूँ अपना मैं, है ना, बेसिकली जल्दबाजी में। जस्ट मिनट, एक मिनट रुको। चलिए, ये हमारा एक है ना ऑफिशियल Unacademy टी शर्ट आपको दिखनी चाहिए ना, इसलिए हमने वो रिमूव ही कर दिया, बेटर रहता है। एनीवे, इस पे आओ, थोड़ा सा which of the following statement is not true for glucose. तो ग्लूकोज में pentaester of glucose, just minute पहले हम इसका आंसर चेक करते हैं, उसके अकॉर्डिंग जल्दी आंसर दिए दे पाऊंगा आपको मैं। ग्लूकोज गिव शिफ टेस्ट, ये इनकरेक्ट में स्टेटमेंट है, आपको मालूम होगा। तो आपको मालूम होगा Tollens, Fehling's, Benedict and Schiff reagent, चार रिजेंट्स होते हैं, उनकी सहायता से हम ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज को डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता होगा टॉलेंस, फेलिंग, बेनेडिक्ट तीनों ही टेस्ट देते हैं ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज, और शिफ रिजेंट के साथ दोनों ही रिएक्शन नहीं करते हैं। तो बेसिकली आप टीएफबीएस के आधार पे आप ग्लूकोज फ्रक्टोज को डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते। तो ये स्टेटमेंट पहले आपको क्लियर होना चाहिए, उसके बाद आप ये क्वेश्चन कर पाएंगे। तो ये जो स्टेटमेंट है ये बेसिकली इनकरेक्ट है। Question number two. Question first correct कैसे है वो भी देख लेते हैं हम। Question first, option, option first correct कैसे है? तो यदि आपको ग्लूकोज दिया जाए तो आप मुझे बताओ ग्लूकोज पर कितने ओएच ग्रुप है? पांच ओएच ग्रुप है। तो कितने एसिटिक एनहाइड्राइड रिएक्शन, कितने ओएच ग्रुप रिएक्शन करेंगे? पांचों पांचों रिएक्शन करेंगे। तो आपको क्या मिलेगा बेसिकली, कहां गया इस ऑप्शन, पेंटास्टेरॉल ग्लूकोज। पेंटास्टेरॉल ग्लूकोज क्या होता है? ये, ये पेंटास्टेरॉल ग्लूकोज है ये। अब मुझे बताओ इसके पास कोई ओएच ग्रुप फ्री है क्या? नहीं है ना यार ये। और <clears throat> does not react with hydroxylamine, तो हाइड्रोक्सिलेमाइन से रिएक्शन कैसे करेगा? क्योंकि यदि आपको हाइड्रोक्सिल ग्रुप नहीं होगा पेंटास्टेट के अंदर तो आप रिएक्शन कैसे करोगे हाइड्रोक्सिलेमाइन के साथ? क्योंकि हाइड्रोक्सिलेमाइन के साथ रिएक्शन के लिए क्या चाहिए होता है? ये कोई भी एल्डिहाइड हो उसकी रिएक्शन करवाते हैं हाइड्रोक्सिलेमाइन के साथ, तो आपको एक फ्री कार्बन ग्रुप चाहिए होता है बेसिकली, है ना, राइट। आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर थर्ड पे आते हैं। थर्ड क्वेश्चन देखिए आप, मोनोमर्स इन माल्टोज। तो ये बात क्लियर होनी चाहिए कि अल्फा डी पॉजिटिव ग्लूकोज है ना, और दो अल्फा डी पॉजिटिव ग्लूकोज जुड़ते हैं तो क्या बनता है? माल्टोज बनता है। और इसमें कनेक्शन होता है सी वन सी फोर। इसका पहला कार्बन, इसका दूसरे चौथा कार्बन का जो OH प्रेजेंट होता है उनमें से वाटर निकल जाता है, ईथर बनाता है, ये बनता है maltose. Maltose basically alpha D positive glucose के दो मोनोमर्स, दो मोनोसैकेराइड कंबाइन होते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ऑप्शन थर्ड, राइट। चलिए आगे चलते हैं बच्चों, और क्वेश्चन थर्ड के बाद क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे आए। ये एक टेस्ट लिखा हुआ है, आपको पहचाना है एबीसी क्या होगा। तो इसको करने के लिए आपको ये बर्फोर्ड टेस्ट पता होना चाहिए, मॉलिश टेस्ट पता होना चाहिए। बेसिकली फंडा क्या होता है, देखो ऐसा होता है, इसको क्वेश्चन अटेम्प्ट करने से पहले मॉलिश रीजन जो होता है या मॉलिश टेस्ट जो यूज करते हैं हम, वो किसके पहचाने यूज करते हैं? वो यूज करते हैं फॉर कार्बोहाइड्रेट, कि फलाना स्ट्रक्चर कार्बोहाइड्रेट है या नहीं है, उसके लिए मॉलिश टेस्ट यूज करते हैं। ये पहली बात वो क्लियर होनी चाहिए। अब उसके बाद हम एक टेस्ट लेते हैं, बर्फोर्ड टेस्ट लेते हैं। अब टेस्ट का डिस्कशन अभी मैं नहीं कर रहा, मैं आपको ये बता रहा हूं बर्फोर्ड टेस्ट किस लिए होता है, ये पहचानने के लिए कि वो मोनोसेकेराइड है या नहीं है। क्या वो कार्बोहाइड्रेट जो हमने पहचाना मोलिश के थ्रू, क्या वो मोनोसेकेराइड है या नहीं है। तो मोनोसेकेराइड पहचानने के लिए बर्फोर्ड टेस्ट यूज करते हैं। और थर्ड टेस्ट होता है हमारा सेलिफिनोफ टेस्ट। स्पेलिंग थोड़ा सा मैं इसका भूल जाता हूं स्पेलिंग बार बार। सेलिविनोफ टेस्ट होता है एक, मैं बताता हूं कौन सा, एक मिनट रुकना यार। सेलिवेनोफ है ना, एक टेस्ट होता है सेलिविनोफ। ये जो टेस्ट होता है ना, ये क्वेश्चन कई बार मेंस में पूछा गया है, बहुत बार पूछा गया है सरप्राइजिंगली। ये जो सेलिविनोफ टेस्ट है ये पहचाने में आपको हेल्प करता है कि वो जो शुगर है मोनोसेकेराइड वो एल्डो शुगर है या कीटो शुगर है। तो देखो सीक्वेंस, सीक्वेंस समझो, हमारे पास सीक्वेंस क्या है एमबीएस का, Molisch, Molisch, Barfoed and Seliwanoff test, Seliwanoff test है ना, एमबीएस। ये बताएगा कि कार्बोहाइड्रेट है या नहीं है, ये बताएगा कि कार्बोहाइड्रेट कौन सा है, मोनोसेकेराइड है या नहीं है, ये बताएगा कि हाँ जो मोनोसेकेराइड है वो क्या है, ग्लूकोज है या, या फ्रक्टोज है, यानी कि एल्डोज है कीटोज है, राइट। तो ये एमबीएस तीन टेस्ट होते हैं बेसिकली कार्बोहाइड्रेट की केमिस्ट्री के अंदर में तीन टेस्ट पढ़ते हैं। तो आओ पहले ये देखते हैं। तो आपका जो इसके आंसर थ्रू बात की जाए तो जल्दी बात हो जाएगा, है ना। जो आपका ऑप्शन इसका फोर दिया हुआ है, तो चेक करते हैं इसको, तो समझा देता हूं आपको मैं, जल्दी हो जाएगा। लैक्टोज जो है, लैक्टोज, ये लैक्टोज क्या है, एक शुगर है, ग्लूकोज क्या है, ये भी शुगर है, और ये क्या है, प्रोटीन है। तो ये कौन सा है, ये डाइसैकेराइड है, ये क्या है, मोनोसेकेराइड है। तो मोनोसेकेराइड टेस्ट को हम कौन सा यूज करते हैं, हम यूज करते हैं बर्फोर्ड टेस्ट। तो आप चेक करें आप इसका बर्फोर्ड टेस्ट, बी कंपाउंड जो होगा बी आपका क्या है, बी ग्लूकोज। तो यदि ये ग्लूकोज है, सॉरी ये बी ग्लूकोज है और ए आपका लैक्टोज है, तो लैक्टोज टेस्ट देगा, मॉलिश टेस्ट पॉजिटिव देगा, बिल्कुल देगा। बर्फोर्ड टेस्ट नेगेटिव देगा क्योंकि वो लैक्टोज क्या है, एक डाइसैकेराइड है। ये बर्फोर्ड टेस्ट कौन देता है, मोनोसेकेराइड। तो लैक्टोज के लिए ये पॉजिटिव होगा, ये नेगेटिव होगा और ये भी नेगेटिव होगा क्योंकि बायोयूरिया टेस्ट होता है वो प्रोटीन का टेस्ट होता है बेसिकली, शायद पता होगा आपको। तो answer A is lactose, B is glucose, B glucose Molisch test भी देगा और बर्फोर्ड टेस्ट भी देगा क्योंकि ये मोनोसेकेराइड है बेसिकली। और सी आपका जो होगा एल्बुमिन, ये टेस्ट देगा बायोयूरेट पॉजिटिव। आगे बढ़ते हैं, चलो थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन पार्ट को छोटा करते हैं क्योंकि लेंदी हमारे पास क्वेश्चंस है, 65 क्वेश्चंस, बहुत सारे क्वेश्चन इस पे आए। तो दोस्त ऐसा है, आ, पहले आंसर देख लेते हैं, उसके तो जल्दी समझाना आसान हो जाएगा। चलिए इस पे आए, ये आंसर दिया हुआ है। तो देखो ग्लूकोज ना, ग्लूकोज अल्कोहल ड्राई एचसीएल। तो दोस्त ये लिखा मैंने ग्लूकोज का स्ट्रक्चर, साइक्लिक स्ट्रक्चर, ये रहा, ये रहा ग्लूकोज का structure basically O H O H O H, O H and C H two H. ये क्या है? बीटा डी पॉजिटिव ग्लूकोज है, basically beta D positive glucose. अब बताइए यदि आप रिएक्शन करवाते हैं इसका अल्कोहल प्लस ड्राइसिल के साथ, तो ये जो OH है ना, ये वाला OH, ये वाटर बन के बाहर निकलेगा। और वाटर बन के बाहर क्यों निकलेगा? क्योंकि बेसिकली कटाइन स्टेबल है यहाँ पर। आप चेक करो, यहाँ पर जो कटाइन बनेगा तो जनाब, यहाँ जो कटाइन बनेगा स्टेबल होगा, क्योंकि बैक बॉन्डिंग स्टेबलाइज होगा ये वाला, और इसके ऊपर अल्कोहल अटैक करेगा तो ये क्या बन जाएगा? ओ आर एच। कटाइन हटा देते हैं यहाँ से, इस टाइप से ये आपका कंपाउंड बनेगा। तो ये आप चेक करो, क्या ये एसिटल है क्या? Yes it is acetal. Acetal क्या, एसिटल का मतलब क्या होता है? एक कार्बन पे दो ईथर ग्रुप प्रेजेंट हो तो उसको क्या बोलते हैं? एसिटल। तो ये क्या है? ईथर, और ये भी क्या है? ईथर। तो ये ग्रुप एसिटल है, यस। उसके बाद चेक करते हैं हम, अ, तीन एक्स मोल बता रहे हैं कितने मोल कंज्यूम होंगे। अब मुझे बताओ इसमें कितने अल्कोहल ग्रुप फ्री हैं जो कि एसिटिक एनहाइड्राइड रिएक्शन कर सकते हैं, है ना। ये लिविंग ग्रुप है, निकल जाएगा, यहाँ पर अल्कोहल अटैक मारेगा। तो आपको ये बताना है कि बताओ इसमें कितने ग्रुप अल्कोहल के फ्री हैं, एक, दो, तीन और चार। तो ये चार मोल अल्कोहल के कंज्यूम होंगे यहाँ पर। तो बेसिकली इसका आंसर क्या होगा? फोर। तो एक्स क्या है? Four mole, four mole of acetic anhydride will be used, है ना, क्योंकि बेसिकली साइक्लिक में पांच OH थे, उनमें से एक OH ने OR बना लिया, बच गए चार OH। तो इसका आंसर होगा फोर, ये होगा। अच्छा नेक्स्ट पे चलते हैं, ग्लूकोज निकल एच टू। ग्लूकोज में निकल एच को रिडक्शन किया तो सी एच ओ क्या बन गया? C H two O H. और उसके बाद हमारे पास जो ए बनेगा वो ए क्या बनेगा? वो ए बनेगा ये वाला सी एच टू ओ एच, है ना, जो हमने एल्डिहाइड से बनाया था। बाकी चार सेंटर कायरल होते हैं, आपको पता है, सी एच टू ओ एच, सारे ओ एच राइट में, नंबर तीन पे ओ एच लेफ्ट में आता है। ये बनता है आपका डी ग्लूकोज। अब ये बनेगा आपका ए, एल्डिहाइड को रिड्यूस कर दिया निकल एच के साथ। अब कितने मोल एसिटिक एसिड कंज्यूम होंगे, कितने OH ग्रुप प्रेजेंट है इसमें बताओ? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, छह, छह ग्रुप प्रेजेंट है OH के, तो यहाँ पर छह मोल कंज्यूम होंगे, राइट। अच्छा सिमिलरली आप नीचे पे आओ, ग्लूकोज में कितने OH ग्रुप प्रेजेंट होते हैं? पांच। तो पांच OH ग्रुप प्रेजेंट होते हैं, तो पांच मोल इसके साथ रिएक्शन करेंगे, तो आंसर क्या आएगा हमारा? Four, six and five, answer will be fourth. आगे बढ़ते हैं बच्चों, लेंदी बेसिकली ये क्वेश्चंस का स्ट्रक्चर ड्रॉ करना पॉसिबल नहीं हो पाता इतने कम समय में, बड़े बड़े स्ट्रक्चर्स होते हैं इनके। चलो इस पे आओ, ये वो ये रहा सेलिविनो टेस्ट, ये मेंस में कम से कम तीन या चार दफा आया हुआ है, अभी आने लगा ये क्वेश्चन, पहले कभी नहीं आता था, अभी चार पांच सालों से आने लगा है। तो इस पे आओ। आ, अच्छा मैं पहले वो कॉन्सेप्ट बता दूं, सेलिविनो टेस्ट का कॉन्सेप्ट है क्या। बेसिकली आपके पास जो भी शुगर होगा, है ना, आ, हमें मान के चलते हैं जो भी मोनोसैकेराइड है, मोनोसैकेराइड शुगर है, पहले मैं वो ये, ये क्लियर कर देता हूं कि ये होता क्या है। कोई भी जो मोनोसैकेराइड शुगर होगा, भले ग्लूकोज है भले फ्रक्टोज है, उसकी रिएक्शन करवाते हैं। देखो ऐसा होता है, दो शुगर होते हैं, एक मान के चलते हैं एल्डोस और एक मान के चलते हैं कीटोस। फंडा क्या है, ये क्वेश्चन बार बार काम आएगा तो मैं बार बार मुझे एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। इसकी रिएक्शन करवाते हैं रिसोर्सिनॉल के साथ, है ना, ये रिसोर्सिनॉल है, in the presence of constant HCl।
ओके, तो बेसिकली होता क्या है, ये जो एल्डोज है, मान लो ये हमारे पास मान लेते हैं C six H twelve O six है ये, है ना, ग्लूकोज मान लेते हैं और ये फ्रक्टोज मान लेते हैं, C six H twelve O six है। तो बेसिकली बच्चों होता क्या है, इसमें आपको मिलेगा, ये बताओ ये कंपाउंड क्या है, इसको क्या बोलते हो आप, फ्यूरेन, है ना, फ्यूरेन बोलते हो। कितने कार्बन है जनाब, छह कार्बन है ना इसके बाद। तो यहां पर बताओ इसको बोलते हैं फरफ्यूरल, क्या बोलते हैं, फरफ्यूरल। और इस पोजीशन पे मैं लगाता हूं सी एच टू ओ एच, और इसको क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं हम one two three four five, five पे आएगा हाइड्रोक्सी मिथाइल फरफ्यूरल। तो इसका नाम क्या है, five hydroxy methyl, five hydroxy methyl furfural. Okay, अब ये ढंग से समझ लेना, ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है यार। फाइव हाइड्रोक्सी मिथाइल फरफ्यूरल बेसिकली होता क्या है यार, इस एल्डोज में कीटोज में डिहाइड्रेशन चलता है, डिहाइड्रेशन एल्किन बनता है यहाँ पर। वो मैकेनिज्म में घुसने की जरूरत नहीं है, थोड़ा कॉम्प्लेक्स मैकेनिज्म है, बट आपको फिलहाल ये याद रखना है कि एल्डोज हो चाहे कीटोज हो, रिसोर्सिनोल की प्रेजेंस, एसिडिक मीडियम की प्रेजेंस में उनका डिहाइड्रेशन होता है और है ना, ये बनता है फरफ्यूरल, फाइव हाइड्रोक्सी मिथाइल फरफ्यूरल, जो कि रिसोर्सिनोल के साथ कॉम्प्लेक्स बनाता है और रेड कलर का या रेडिश ब्राउन कलर का हमको मिलता है सॉल्यूशन। ओके, ये बात पता होगी आपको, नहीं पता बता रहा हूं मैं तो। बट इनमें फंडा क्या है, ये जो रिएक्शन का रेट है ना, इसका मान लेते हैं आर वन रेट है और इसका रिएक्शन रेट आर टू है। तो basically R two is much faster than R two R one, यानी कि कीटोज का रिएक्शन बहुत फास्ट चलता है। बस इसी आधार पे एल्डोज को कीटोज से डिस्टिंग्विश करते हैं। तो ये बात समझ लो पहले ही कि आगे क्वेश्चन रिपीट हो तो मैं सारी बातें रिपीट नहीं कर पाऊंगा मेरे दोस्त। तो एल्डोज और कीटोज दोनों बनाते हैं फाइव हाइड्रोक्सी मिथाइल फरफ्यूरल, डिहाइड्रेशन चलता है इसमें, कीटोज में रिएक्शन फास्टर चलता है, रेड कलर का सॉल्यूशन जल्दी बनता है। और इसके आधार पे हम क्या करते हैं, हम एल्डोज को कीटोज को डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। तो ठीक है, अब आपके लिए क्वेश्चन बहुत आसान हो जाएगा। तो बताएं इसमें ये कलर कौन सा आता है, ये आता है रेड कलर। ये तो सिंपल क्वेश्चन पूछा हुआ है, रेड थर्ड, राइट। चलिए आगे चलते हैं और इस पे आए, ट्राईपेप्टाइड है ना, पूछ रहे हैं कितने कार्बन ग्रुप प्रेजेंट होंगे ट्राईपेप्टाइड में। जस्ट मिनट, देखो ऐसा है, आ, एक काम करें आप ट्राईपेप्टाइड में वैसे गिन लो आप, ये ट्राईपेप्टाइड होगा आपके पास सी ओ एन एच। ट्राईपेप्टाइड में कितने अमाइनो एसिड्स होंगे, तीन अमाइनो एसिड्स होंगे ना यार, C H R two, just minute, C H R one, N H two. मैं ट्राईपेप्टाइड बना रहा हूँ इस, इनके नामों को देखे बगैर। आर वन, ये अलग अलग एल्काइल ग्रुप लगे हुए हैं यार, सी ओ N H C H R three C O H, right. तो ये आपके बन गए ट्राईपेप्टाइड बन गया। आप देख सकते हैं इसमें ये पेप्टाइड लिंकेज है, ये पेप्टाइड लिंकेज है, दो पेप्टाइड लिंकेज है और तीन अमाइनो एसिड से मिलकर बनता है ट्राईपेप्टाइड। अब बात करते हैं, पूछा है कितने कार्बन ग्रुप प्रेजेंट है, तो आप मुझे बताओ, एक ये रहा, दूसरा ये रहा, तीसरा ये रहा कार्बन ग्रुप, तीन। और इसके अलावा आप ना इस पे जाओ, लाइसिन में जाओ, लाइसिन का स्ट्रक्चर क्या होता है, लाइसिन का और एस्पार्टिक एसिड का। तो ये एस्पार्टिक एसिड है, एस्पार्टिक एसिड में बताओ आर वन क्या होता है, ये C H two C O H. R one जो है ना बेटा, जो जो आर वन है वो क्या है, C H two C O H, ये क्या है, एस्पार्टिक एसिड है ये वाला, ओके। और ये जो है ना लाइसिन, लाइसिन क्या होता है, ये वाला, आ, नहीं एस्पार्टिक नहीं, ग्लूटामिक भी आओ, सॉरी, are to क्या होगा, are to ये होगा, ये होगा glutamic acid, C H two C H two C O H, okay. और आर थ्री क्या होता है, आर थ्री होता है N H two C H two four times. मैंने R one R two R three अलग डिफाइन कर दिए। अब आपसे पूछा है कितने कार्बन ग्रुप, ग्रुप्स प्रेजेंट है, एक दो तीन, और चौथा ये रहा एस्पार्टिक में, पांचवा ये रहा ग्लूटामिक में, तो पांच ग्रुप्स प्रेजेंट होंगे कार्बन ग्रुप्स के। आंसर will be five. थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन है, बच्चों से अमूमन गलती होने बहुत ही नेचुरल सी बात है, है ना। यहाँ पर कार्बन ग्रुप आप एल्डिहाइड कीटोन से मत समझना, कार्बन ग्रुप कोई भी हो सकता है, भले ही एमाइड का हो, भले ही वो कार्बोक्सिलिक एसिड का हो। तो ये आंसर will be five. चलिए आगे देखते हैं दोस्त, क्लोरोफॉर्म अल्कोहलिक के साथ कौन रिएक्शन करेगा। अब इसमें ऐसा है कि आपको ना स्ट्रक्चर पता होना चाहिए यार इसकी, बेसिकली इसका सॉरी आपको ना स्ट्रक्चर पता होना चाहिए एडेनिन के और इसके। एक काम करते हैं, बच्चों को याद रखना पॉसिबल नहीं हो पाता प्रैक्टिकली स्पीकिंग है, एनसीईआरटी में तो स्ट्रक्चर लगा दिए हैं, डायग्राम चिपका दिए हैं, बट बच्चों के लिए पॉसिबल नहीं है। तो एक काम करता हूँ, मैं वो बता देता हूँ, थोड़ा सा शॉर्टकट बताता हूँ। प्यूरिन्स एंड पायरिमिडीन्स, ये दो टाइप के आप पढ़ते हो, नाइट्रोजनस बेसिस होते हो, है ना। पायरिमिडीन्स कौन सी स्पेलिंग बड़ी है, पायरिमिडीन्स की स्पेलिंग बड़ी है, याद रखना सीयूटी कट। छोटी स्पेलिंग है, याद रखना एजी, एडेनिन एंड गुआनिन इसमें आते हैं, साइटोसिन यूरासिल थाइमिन इसके अंदर आते हैं, है ना। बड़ी स्पेलिंग है ना, तो इसके अंदर एक रिंग बनती है, इसमें एक रिंग वाले कंपाउंड आएंगे, इसके अंदर एक रिंग वाले कंपाउंड, सॉरी, और इसमें ना, इसमें दो रिंग वाले कंपाउंड आएंगे, दो रिंग वाले, और इसके अंदर एक free NH2 group present होता है, फ्री NH2 group present होता है, फ्री NH2 group. Structure याद रखना पॉसिबल नहीं है, एनसीईआरटी में दिया हुआ है, मैं तो बोलूंगा याद रख कर लो, कर सकते हो तो, बट प्रैक्टिकली होता नहीं बच्चों से। तो बता रहा हूँ प्यूरिन्स एंड पायरिमिडिन्स कॉन्सेप्ट सीख लो। प्यूरिन्स में दो रिंग्स होती हैं और NH2 group free होता है यहाँ पर। पायरिमिडिन्स में एक रिंग होती है, हालांकि यहाँ पर ऐसे होते हैं C H double bond N H, भाई नाइट्रोजनस बेस है ना, तो नाइट्रोजन तो होंगे ही होंगे ना यार, वो इमीन फॉर्म में है या किस फॉर्म में है उससे हमें मतलब नहीं है यार। बट अब क्वेश्चन क्या पूछा गया है बताओ, कौन सा रिएक्ट करेगा, कौन सा देगा आइसोसाइनाइड टेस्ट। तो इसमें आप मुझे बताओ किसमें फ्री एनएच ग्रुप होता है, एडेनिन में, गुआनिन में होता है, तो गुआनिन तो दिया ही नहीं हुआ, एडिनिन दिया हुआ है, है ना। और लाइसिन में आपको बताया लाइसिन क्या होता है, लाइसिन में भी फ्री एनएच टू ग्रुप होता है। ये लाइसिन क्या है, एक अल्फा अमाइनो एसिड है ना, उसमें एनएच टू ग्रुप फ्री होता है ना यार। तो आंसर क्या होगा, lysine. Answer will be first. थोड़ा सा आउट ऑफ बॉक्स क्वेश्चन है, एडमिट करता हूँ ये बच्चों से अमूमन होता नहीं है, बच्चों को ये पता ना हो तो प्यूरिन पायरिमिडिन्स क्या होते हैं और इनका स्ट्रक्चर क्या होता है। तो सिंपल सा फंडा याद रखो, छोटी स्पेलिंग छोटी छोटी स्पेलिंग छोटा वर्ड एजी, बड़ी स्पेलिंग बड़ा सीयूटी कट, और इसमें एक रिंग आएगा, इसमें दो रिंग आते हैं और इसमें फ्री एनएच टू ग्रुप प्रेजेंट होता है। तो उसके आधार पर आप टेस्ट ये क्वेश्चन कर सकते हो। ओके, बच्चा पूछा है सर, सर न्यूक्लिक एसिड्स कार्बोहाइड्रेट सबके स्ट्रक्चर आने चाहिए। अरे बाबा सब कुछ आना चाहिए, मैं तुम्हें क्या बताऊं, सब कुछ आना चाहिए। सॉरी टू से, आजकल ना वैसे बोलूंगा नहीं, पेपर तुम्हारा दस दिन के बाद पेपर है, मेंस का लेवल एडवांस से ऊपर हो रहा है बायोमोलिक्यूल के चैप्टर में, तो बता रहा हूँ। अच्छा इस पे आओ, माल्टोज। यार दोस्त ऐसा है, अब ये ऐसे क्वेश्चन कई बार आएंगे, मैं आपको ट्रिक पहले बता देता हूँ। देखो तीन डाइसैकेराइड सिलेबस में आपके कौन कौन से, माल्टोज, लैक्टोज और बताओ कौन सा, सुक्रोज। एक तुम्हें ट्रिक बताता हूं, तुम्हें काम ही आएगी वैसे तो। ये अल्फा डी पॉजिटिव ग्लूकोज और अल्फा डी पॉजिटिव ग्लूकोज के मिलने से बनता है। इसका पहला कार्बन और इसका चौथा कार्बन पे जो OH ग्रुप प्रेजेंट होता है उससे वाटर निकल जाता है और ईथर बन जाता है, जिसको बोलते हैं ग्लाइकोसिडिक लिंकेज, क्योंकि दोनों अल्फा अल्फा ना, तो उसको बोलते हैं अल्फा ग्लाइकोसिडिक लिंकेज। लैक्टोज पे आओ, लैक्टोज में beta D positive glucose galactose, अरे मिल्क शुगर यार, beta D positive galactose plus beta D positive glucose, है ना, दोनों बीटा बीटा यहां पर। इसका पहला कार्बन, इसका चौथा कार्बन पे जो OH ग्रुप प्रेजेंट होता है, वाटर निकल जाता है, ईथर बन जाता है, बोलते हैं बीटा ग्लाइकोसिडिक लिंकेज बोलते हैं। सुक्रोज पे आओ, एक पहला अल्फा होगा, अल्फा डी पॉजिटिव ग्लूकोज, और दूसरा होगा बीटा डी नेगेटिव फ्रक्टोज, ये लीवो रोटेटरी होता है फ्रक्टोज, ये फ्रक्टोज। इसका पहला कार्बन, इसका दूसरा कार्बन पे जो OH ग्रुप प्रेजेंट होते हैं वहां से वाटर निकल जाता है, ईथर बनता है, ग्लाइकोसिडिक लिंकेज बोलते हैं। यार रट लेना, माल्टोज में अल्फा अल्फा, लैक्टोज में बीटा बीटा, सुक्रोज में अल्फा बीटा। जिसमें अल्फा अल्फा है वन फोर से जुड़ते हैं, बीटा बीटा है वन फोर से जुड़ते हैं, अल्फा बीटा है वन टू से जुड़ते हैं। तो यहां जो ईथर बनेगा उसको क्या बोलेंगे, alpha alpha one four glycosidic linkage. यहां beta beta one four glycosidic linkage, यहां पर alpha beta one two glycosidic linkage, नाम होते हैं ये। अब ये क्वेश्चन बार बार आएगा, अब ये बात बार बार रिपीट नहीं करूंगा मैं। ओके, तो माल्टोज क्या होता है? सिंपल। अच्छा अब एक बात और सुन लो, अभी आगे बताने से पहले, या इनका जब स्ट्रक्चर बनाओगे ना आप, तो उसका रिजल्ट ये आएगा। इन, इन दोनों के अंदर एक होता है हेमिएसिटल लिंकेज, हेमिएसिटल लिंकेज यानी कि एक अल्कोहल एक ईथर जब एक कार्बन में उपस्थित हो तो हेमिएसिटल बोलते हैं, और एक होता है एस्टर लिंकेज इन दोनों के अंदर, और इसके अंदर क्या होता है, दोनों ही एस्टर लिंकेज होते हैं, O R O R plus O R O R. अब बताओ मुझे, दोनों एस्टर लिंकेज आएंगे इसके अंदर, इसके अंदर एक हेमिएसिटल एक एस्टर लिंकेज आएगा। और अब आपको पता है ना, जिसके अंदर हेमिएसिटल लिंकेज होता है वो शुगर होता है रिड्यूसिंग, वो शुगर बनाता है ऑक्सीजन, वो शुगर शो करता है म्यूटा रोटेशन। तीन बातें होती है ना यार, हेमिएसिटल क्या है, हेमिएसिटल लिंकेज से एक king of the carbohydrate chemistry. यदि किसी शुगर के पास हेमिएसिटल लिंकेज होगा ना तो सारा केमिस्ट्री वो डिसाइड करता है ना, मेन, मेन कॉन्सेप्ट तो यही है। तो ये हेमिएसिटल लिंकेज इसके पास होता है। अब बताना मुझे, क्वेश्चन करना, माल्टोज में क्या होता है, एक हेमिएसिटल होता है और एक एसिटल होता है। क्या है ऑप्शन, ये रहा ऑप्शन सेकंड, ठीक है, इसमें दोनों एसिटल होते हैं। तो फिल-, फिलहाल तो ये alpha alpha beta beta alpha beta one four one four one two ये रट लो। इसमें गैलेक्टोज पहले आता है, ग्लूकोज बाद में आता है, है ना, ये ध्यान रखना यार। चलो आगे देखते हैं और, और देखते हैं बच्चे इसमें अभी आगे चलते हैं यार। नंबर ऑफ कार्बन थ्रियोनिन, अरे यार दोस्त बच्चों की जान लोगे तुम इतने गंदे गंदे क्वेश्चन पूछ के। बाबा यार ये ना, ये आपका पता है अल्फा अमीनो एसिड होता है, और ये जो आर है ना आर, यदि आर ग्रुप ये होता है, ये होता है तो उसको बोलते हैं थ्रियोनिन। कितने कायरल सेंटर प्रेजेंट है, एक तो पहले से था एक ऑलरेडी, एक और भी आ गया, तो कितने कायरल सेंटर हो जाएंगे, दो। अब यार बेसिकली इस क्वेश्चन की इंपॉर्टेंस क्या है कि जितने भी अल्फा अमीनो एसिड बनते हैं ना उसमें गिने जो दो तीन ही अमाइनो एसिड्स होते हैं जिनमें, अ, कायरल सेंटर दो से एक से ज्यादा आता है। अदरवाइज ये कायरल सेंटर तो होता ही होता है, इसके अलावा भी कायरल सेंटर आता है थ्रियोनिन में आता है, या फिर एक उसमें आता है ल्यूसिन में आता है, ल्यूसिन में, ल्यूसिन नहीं आइसोल्यूसिन में, सॉरी आइसोल्यूसिन में आता है। बता दूंगा खैर जब आएगा क्वेश्चन। अ, आपको ना सारे आर ग्रुप रटने पड़ेंगे यार। एसेंशियल अमाइनो एसिड्स यार, एसेंशियल अमाइनो एसिड्स कौन से होते हैं? एक तो होता है वी, ये वीएलआई, ये एसेंशियल होते हैं, VLI, valine, leucine, isoleucine, HAL, histidine, arginine, lysine, ये पता है ना सारे, ये बेसिक अमाइनो एसिड्स होते हैं, बेसिक अल्फा अमाइनो एसिड्स। ये भी आपके क्या होते हैं, एसेंशियल होते हैं, खाने पड़ते हैं, नहीं खाओगे तो न्यूट्रि-, मेल न्यूट्रिशन का शिकार हो जाओगे। इसके अलावा वो होता है थ्रियोनिन और एक होता है मिथायोनिन, थ्रियोनिन और मिथायोनिन कितने हो गए, आठ। और एक होता है आपका क्या कहते हैं उसको, phenyl, phenyl alanine, phenyl alanine, और एक होता है आपका शायद चेक ट्रिप्टोफैन। तो ये दस अमाइनो एसिड होते हैं, एसेंशियल होते हैं, आप चेक कर लेना यार। ये वैलिन, ल्यूसिन और वैलिन ल्यूसिन ये रे दोनों एसेंशियल है ये। लाइसिन ये रहा जो कि बेसिक अमाइनो एसिड होता है, हिस्टिडिन, आर्जिनिन, लाइसिन रटने पड़ेंगे। ये भी बेसिक होता है तो सॉरी आपका एसेंशियल होता है। टायरोसिन होता है ना, ये होता है नॉन एसेंशियल, नहीं खाओगे तो कोई दिक्कत नहीं है, लीवर बना लेगा आपको अपने आप। चलो आ, ये लो जी एक जानलेवा क्वेश्चन और कायल सेंटर में क्वेश्चन पूछ रहे हैं। आइसोल्यूसिन ये रहा, आर्जिनिन, प्रोलिन। यार मेरी बात सुनो, एक काम करते हैं, पेप्टाइड दिया हुआ है, क्या है, ट्राइपेप्टाइड, तो आप सिंपली ऐसे लिखो ना यार, क्यों परेशान होते हो। R one C O N H C H R two, sorry क्या था इसका, C O N H C H R three C O H, ये रहा, ये ट्राइपेप्टाइड है। पूछा गया कायल सेंटर कितने, अच्छा एक काम बताओ, आइसोल्यूसिन क्या होता है? आर जब एल्काइल ग्रुप, आइसोल्यूसिन में जब होता है सेकेंडरी मिथाइल ग्रुप, यार दोस्त बच्चे हो जाएंगे परेशान क्वेश्चन सोल्व करते करते, है ना। ये ये आर वन होता है ना, जब सेकेंडरी मिथाइल ग्रुप होता है तो उसे बोलते हैं आइसोल्यूसिन। आर्जिनिन क्या होता है? आर्जिनिन यार दोस्त एस्पार्टिक, एस्पा, अच्छा आर्जिनिन पूछ रहे हैं ना आपसे, ये रहा, ये आर्जिनिन ग्रुप होता है यार। यदि एल्काइल ग्रुप ये लिखा होगा ना तुम, ये वाला, तो इसको बोलते हैं आर्जिनिन। अच्छा ये आर थ्री ग्रुप है ना, प्रोलिन, प्रोलिन तो ये अलग से होता है यार, ये इसको बोलते हैं प्रोलिन तो वैसे बेसिकली। अरे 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 क्या हो गया, कहाँ गया क्वेश्चन हमारा, जस्ट ए मिनट, यस। तो आप मुझे बताओ, कायल सेंटर पूछ रहे हैं जनाब, तो तीन कायल सेंटर तो आपको दिख रहे हैं, ये ले एक दो और तीन, तीन तो दिख रहे हैं साफ साफ। इसके अलावा इसमें आएगा कायल सेंटर, जब आर ग्रुप ये होगा चार, बाकी किसमें कायल सेंटर आने का है ही नहीं वाला। ओके, तो कितने कायल सेंटर आएंगे, फोर, ये रहा फोर। आवाज समझ में आ गया ना यार, तीन तो ये रहे और एक यहां पर आ जाए जब ये आर ग्रुप यहां लगेगा तो चार, यानी कि अमाइनो एसिड के स्ट्रक्चर बच्चों को पता होने चाहिए, नहीं तो लंका लग जाएगी। मैंने बोला ना ये मेंस के क्वेश्चन नहीं है, ये एडवांस से सुपर एडवांस के क्वेश्चन हैं। नंबर ऑफ कैल्शियम सुक्रोज, अब सुक्रोज पता होना चाहिए, सुक्रोज, हाँ सुक्रोज, यस। तो बताओ, मैंने बताया था थोड़ी देर पहले, अल्फा बीटा जोड़ दो वन टू से। तो अब मैंने क्लास में तुम्हें पढ़ाया तो है नहीं, <clears throat> नहीं तो तुम्हें ट्रिक सिखा देता मैं। अब ऐसा होता है दोस्त, पहले काम करो, पहले तो आप अल्फा डी पॉजिटिव ग्लूकोज बना लो और फिर बीटा डी नेगेटिव फ्रक्टोज बना लो। तो ये क्या होता है, पहले मैं तो सुक्रोज बना के दिखाता हूँ। C H two H O H O H C H two H, यहां लगाया ओ OH, इस पे चलते हैं, अल्फा है ना अल्फा, तो ये लिखता है ओ एच, सॉरी देखो मुझे तो अब याद है, मैं इसलिए बता रहा हूँ फटाफट, बट आपको याद कैसे करने हैं वो मैं समझाने जरा, है ना। O H, O H, C H two H. अब एक काम करो, नंबरिंग करते हैं, one two three four five six, one two three four five six. अब बताओ आपको क्या करना है, बनाना सुक्रोज, वन और टू को जोड़ दो, यहां से ओ एच और एच वाटर निकल जाएगा, यहां से वाटर निकाल देना और इसको जोड़ देना, ये ऑक्सीजन यहां से जुड़ेगा यहां से ना यार। तो ये बताओ क्या बनेगा, ये बनेगा ग्लाइकोसिडिक लिंकेज इस टाइप से। ओके, कितने सेंटर कायरल आएंगे, सेंटर कायरल कौन सा आएगा दोस्त, सेंटर कायरल तो यही आएगा ना यार, ये है, ये है, ये है, ये है, ये है, और कौन सा है जी, बस ये पांच ये हो गए, ये सेंटर कायरल हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, चार सेंटर कायरल ये हो गए, कितने आ गए, five plus four nine, that's it. Okay, centre chiral आएगा ही नहीं। और वैसे भी आपको स्ट्रक्चर याद नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है, आप वैसे भी इमेजिन कर सकते हो यार फटाफट कि ये दिमाग में इतना तो पता ही है कि यहाँ पर ओ लगा होता है, बाकी सब सेंटर कायरल आएंगे, यहाँ पर ओ है, बाकी सब सेंटर कायरल आएंगे, तो पांच प्लस चार नौ। चलो यार मैं बहुत जल्दी कर रहा हूँ यार, क्योंकि मुझे पता है ना सिक्सटी फाइव क्वेश्चंस कैसे डिस्कस करने हैं मुझे, है ना। ट्रिक नहीं है क्या याद करने का, ट्रिक है मेरे दोस्त, ट्रिक है, बट मैं फटाफट क्वेश्चन में तुम्हें दो चार बातें बता के जाऊंगा, तुम्हारा बेनिफिट ही होगा कम समय में, है ना, कुछ ज्यादा बातें। इसका ट्रिक है बेटा याद करने का, है ना, ऐसी बात नहीं है, नहीं है, मैं तुम्हें लास्ट में बता दूंगा उसके बारे में। अच्छा ये बात तुम याद रखना यार, जो मैंने तुम्हें बताया ना, ये तुम नोट डाउन कर लेना, भले ही आपके काम आएगा बाद में। बहुत अच्छी चीज बताई मैंने आपको, टाइम कम मेरे पास। कौन सा, अरे कहाँ गया, अरे वो ग्लूकोज माल्टोज का स्ट्रक्चर, ग्लूकोज का स्ट्रक्चर, ये वाला maltose lactose and sucrose, alpha alpha beta beta alpha beta, one four one four and ये वन टू, पहले गैलेक्टोज बाद में ग्लूकोज, ये माल्टो लैक्टोज सुक्रोज है ना, एमएलसी, इनमें हेमिएसिटल और एसिटल होता है, इसमें दोनों में एसिटल होते हैं। ओके, हेमिएसिटल लिंकेज होना चाहिए, तभी शुगर रिड्यूसिंग होगा, तभी वो सिलोमेट टेस्ट देगा, तभी वो सेजन बनाएगा, तभी वो म्यूटा रोटेशन शो करेगा। ये तीनों, ये तीनों बातें कौन डिसाइड करता है, हेमिएसिटल लिंकेज। तो हेमिएसिटल लिंकेज क्या होता है, पापा किसके, कार्बोहाइड्रेट केमिस्ट्री के, ठीक है ना। हटाओ इस बातों को, फालतू बातों को। अब चलते हैं जल्दी जल्दी नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यार रिमोट कहाँ गया यार, रिमोट से जल्दी हो जाता है यार, ये रहा। अच्छा कितने क्वेश्चन हुए हमारे डिस्कशन अभी, ये हो गया क्वेश्चन नंबर बारह। भैया पैंसठ क्वेश्चन है, रात की बज रहे हैं ग्यारह बजने वाले हैं, बच्चे रात को लेट तक पढ़ेंगे, क्या बात है। अच्छा इस पे आओ, which of the following statement are not true. मेरे दोस्त आ, लैक्टोज कंटेन्स, यार एक बात बताओ यार, मतलब लैक्टोज में क्या होता है, क्या जुड़ता क्या है? अल्फा अल्फा जुड़ता है, बीटा बीटा? अभी बताया ना मैं लैक्टोज में एमएलसी यार, अभी बोला एक सेकंड पहले यार, लैक्टोज में बीटा बीटा जुड़ता है ना, तो यदि बीटा बीटा जुड़ेगा तो लिंकेज कौन सा बनेगा? बीटा ग्लाइकोसिल लिंकेज, अल्फा थोड़ी बनेगा। तो ये तो गलत लिखा हुआ है, बीटा होना चाहिए। पूछा क्या है, ट्रू कौन सा नहीं है, पहली लाइन में आंसर मिल गया, दूसरी लाइन में देख लेते हैं ऐसे आपको, ये बताने की आवश्यकता नहीं है। सी सिक्स एच ट्वेल्व सिक्स को जोड़ो, पानी निकाल दो, सी ग्यारह एच बाईस ओ इलेवन बनेगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है। On acidic hydrolysis lactose milk sugar gives glucose और गैलेक्टोज देता है, पता ही है हमें, ग्लूकोज गैलेक्टोज मिलके बनता है। लैक्टोज वो अभी बोला मैंने हेमिस्ट्री लिंकेज है, तो शुगर क्या होगा, रिड्यूसिंग, टोलेंस रीजन के साथ रिएक्शन करेगा, टोलेंस हो भले फेलिंग्स हो, शुगर रिड्यूसिंग होगा, है ना। हटाओ, तो आगे चलें। Which glucose, which glycosidic is present galactose and glucose, ये भी मैंने अभी आप बोला, मैंने बोला ना एमएलसी वाला लैक्टोज वाला कॉन्सेप्ट बताया मैंने आपको, ओके। तो कौन सा लिंकेज होगा, वन फोर वाला, गैलेक्टोज का वन होगा, ग्लूकोज का फोर होगा, टू, ठीक है, बता चुका हूं आपको मैं थोड़ी देर पहले। चलो आगे चलते हैं। ये लो जी, ये अभी तो वही क्वेश्चन आ गया जो मैं बोल रहा था। माल्टोज क्या होगा, माल्टोज ये होगा अल्फा अल्फा। लैक्टोज क्या होगा, लैक्टोज होगा बीटा बीटा, आ, ये रहा बीटा बीटा। सुक्रोज क्या होगा, एक अल्फा एक बीटा, ये रहा सुक्रोज। चलें आगे, चलो जी वही आ गया, देखो वापस आ गया सेलिवेनोफ टेस्ट। ये इनको कुछ कुछ हो गया प्रॉब्लम, अभी चार सालों से ना ये क्वेश्चन चार बार पूछ चुके हैं, शर्म नहीं आती इनको। 2020 से पहले एक बार भी क्वेश्चन नहीं आया था सेलिवेनोफ टेस्ट, मैंने खुद ने पहली बार देखा है 2020 में, तो ये क्वेश्चन नया आया तो। एनीवे, अच्छा ये बताओ कौन किस लिए होता है ये, एल्डोज और कीटोज के डिस्टिंक्शन लिए शुरू में डिस्कस कर लिया था हमने। और ये टेस्ट जो है ना, ये बेटा प्रोटीन के टेस्ट के लिए होता है, जेंथोप्रोटीन टेस्ट और निनहाइड्रिन टेस्ट, दो फेमस टेस्ट हैं, और एक बायूरे टेस्ट, तीन टेस्ट हैं जो आपको याद रखने हैं। कौन कौन सा, वापस बोलता हूं, बायूरे टेस्ट, जेंथोप्रोटिक प्रोटिक टेस्ट, और एक आप मैं बोला ना आपको निनहाइड्रिन टेस्ट। तीन टेस्ट होते हैं प्रोटीन के आइडेंटिफिकेशन के लिए। फिलहाल ये इस पे आओ, ये क्या है, आ, पूछा गया है आइडेंटिफिकेशन ऑफ, ठीक है, ये हो जाएगा आपका कीटोज के लिए और ये हो जाएगा प्रोटीन के लिए, तो आंसर क्या हो जाएगा, ये रहा फर्स्ट, ठीक है। और चलें आगे, खून का थक्का कौन नहीं बनाता है, कौन हेल्प करता है, कौन सा हेल्प करता है, ये तो बचपन में पढ़ा था, विटामिन के चाहिए और कैल्शियम आयन चाहिए होता है, है ना, तो विटामिन के खून का थक्का जमाने के लिए चाहिए। बताओ, अच्छा चलो ये बताओ, चलो साथ साथ में बताओ विटामिन ई का काम क्या होता है, पता है आपको? फर्टिलिटी के लिए, Good for vitamin E. Vitamin C पता ही है ना आपको, ये इसकी कमी से स्कर्वी हो जाता है। विटामिन सी की को क्या बोलते हैं, एस्कॉर्बिक एसिड बोलते हैं, एस्कॉर्बिक एसिड है ना, इसकी कमी स्कर्वी होता है। विटामिन बी, बी तो बहुत सारे होते हैं, बहुत सारे क्या टोटल आठ विटामिन बी होते हैं, B one, B two, B three, B five, B six, B seven, B nine और बी ट्वेल्व, है ना। उनकी चर्चा हम बाद में कर लेंगे, एक क्वेश्चन आया हुआ है देख लेंगे बाद में, है ना। तो विटामिन के क्या होता है, वो ब्लड क्लोटिंग के लिए, ब्लड क्लोटिंग के लिए कैल्शियम भी चाहिए होता है यार दोस्त, है ना। चलो आगे चलें, चलें। विटामिन कहाँ बनता है, के बनता कहाँ पर है? अच्छा एक बात तो बताऊँ विटामिन के बारे में, आप छोटी सी बात बताता हूँ मैं यार। ए डी ई के चार विटामिन है ये, ए डी ई के, ये फैट सोल्यूबल विटामिन होते हैं, फैट पानी, पानी में नहीं घुलते ये, ये फैट सोल्यूबल होते हैं। इसके अलावा जो होते हैं ना अदर्स जितने भी हैं वो सारे वाटर सोल्यूबल होते हैं। विटामिन सी हो भले विटामिन बी हो, सब वाटर सोल्यूबल होते हैं। ए डी के क्या होता है, फैट सोल्यूबल होते हैं। तभी तो कहते हैं ना दूध से मलाई नहीं निकालनी चाहिए, मलाई निकालो तो विटामिन ए निकल जाएगा, क्योंकि मलाई के अंदर ही विटामिन ए होता है। विटामिन डी भी होता है, बहुत कम क्वांटिटी में होता तो है। और ठीक है, ये के कहाँ बनता है, लीवर में बनता है, लीवर में सिंथेसिस होता है विटामिन के का। ओके, जिसका अच्छा लीवर काम करेगा ना उसकी ब्लड क्लॉटिंग अच्छी होती है। आगे चलें, ये लो जी, आ, क्या है, which among the following pair of vitamin stored in our body relatively for longer duration. अब मुझे बताओ यार, जो विटामिन वाटर सोल्यूबल है वो तो यूरिन से बाहर निकल जाएगा ना यार, जो वाटर सोल्यूबल नहीं होगा, जो फैट सोल्यूबल होगा वो बॉडी स्टोर कर लेगी यार। तो इसी के बेसिस पे आंसर कर लो। लॉन्गर ड्यूरेशन स्टोर कौन सा होता है, विटामिन डी स्टोर होता है, यस। विटामिन ए भी स्टोर होता है, यस। ये ये स्टोर होगा क्या? नहीं जी, वाटर सोल्यूबल है, बाहर, सुसु से बाहर। तो आंसर क्या होगा, थर्ड वाला। ओके, थायमिन क्या होता है, ये विटामिन बी होता है यार, बी वन होता है बेसिकली, बाहर। तो आंसर क्या होगा, थर्ड वाला। याद रखना ए डी ई के, क्या ए डी ई के क्या होता है, फैट सोल्यूबल, बाकी सब वाटर सोल्यूबल। और जो फैट सोल्यूबल सोल्यूबल होंगे बॉडी स्टोर कर लेगी उसको। सेकेंडरी स्ट्रक्चर, या सेकेंडरी स्ट्रक्चर में पढ़ते हो आप अल्फा हेलिकल और बीटा हेलिक्स, ओ sorry alpha helix and beta pleated sheet पढ़ते हो ना यार, तो ठीक है ना। वो अल्फा हेलिक्स में आपने पढ़ा होगा ना, अमाइनो से जुड़ते हैं, बनाते हैं पॉलीपेप्टाइड, वो ऐसे रिंग बनाते हैं स्प्रिंग की तरह, आपस में एच बॉन्ड थ्रू जुड़ जाते हैं ना यार, तो वही उसको तो बोलते हैं सेकेंडरी स्ट्रक्चर। तो बेसिकली वो उसका वजह क्या होता है, उसका वजह हाइड्रोजन बॉन्डिंग होता है यार। हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से वो आपस में स्पाइरल अप हो जाते हैं, कोयल अप हो जाते हैं, आपस में जुड़ जाते हैं यार। ठीक है, चलें आगे चलें। सर बहुत जल्दी है क्या आपको ट्रेन पकड़नी है? ट्रेन तो नहीं पकड़नी भैया, सुबह बहुत काम करने हैं। अच्छा टायरोसिन बताओ, टायरोसिन क्या होता है? आ, दोस्त ये होता है, ये यदि अल्फा अमाइनो एसिड में एल्काइल ग्रुप ये वाला होता हो, अच्छा ये बताओ पहले आप मुझे, आप बताओ थोड़ा, मुझे सिखा दो यार, मुझे ज़्यादा आता नहीं है। Just minute, just minute, just minute यार, ये कलर अच्छा नहीं है, ये ले लेते हैं। बताओ यदि आर एल्काइल ग्रुप हो, मिथाइल ग्रुप हो तो क्या बोलते हैं, एलानिन।
अब क्या बोलेंगे? फिनाइल एलानिन, और अब क्या बोलेंगे? टायरोसिन। ये पैटर्न होता है। तो टायरोसिन कौन सा होगा देख लेना अब आप, टायरोसिन कौन सा होगा? ये नहीं, ये नहीं, ये होगा, ये वाला नजर आ गया ना, वाला ग्रुप थर्ड वाला। चलो जी, फ्रक्टोज इन एग्जांपल ऑफ, ये तो कोई भी बताएगा यार दोस्त, कीटो हेक्सोस, जिसको ये नहीं आता एंजॉय, जिंदगी के मजे लो बेटा। A non reducing sugar, A hydrolysis to give two reducing sugars, monosaccharide बताया थोड़ी देर पहले, सुक्रोज, सुक्रोज क्या, दोनों उसमें एस्टल लिंकेज होते हैं ना यार, दोनों लिंक एस्टल होते हैं, बताया अभी दस मिनट पहले यार, पांच मिनट पहले इफेक्ट। तो वो शुगर क्या होगा? नॉन रिड्यूसिंग होगा। तो आंसर क्या होगा? सुक्रोज। सुक्रोज के टूटने से क्या बनेगा? ग्लूकोज बनेगा और फ्रक्टोज बनेगा, और दोनों क्या होंगे? रिड्यूसिंग होंगे, और ये क्या होगा? नॉन रिड्यूसिंग होगा। चलें जनाब आगे, ये लो जी, glycogen yes is called animal starch. क्यों बोलते हैं इसको एनिमल स्टार्च? क्योंकि हमारे लीवर में जो भी आप एक्स्ट्रा फूड खाते हो ना, लीवर में स्टोर होता है, इसका स्ट्रक्चर स्टार्च के समान होता है। तो स्टार्च के समान स्ट्रक्चर है, बट मिलता किसमें है? हमारे ह्यूमन बॉडीज में। तो इसको क्या बोलते हैं? एनिमल स्टार्च बोलते हैं, है ना। सोर्स ऑफ इमरजेंसी एनर्जी, जो तुम एक्स्ट्रा खाते हो लीवर में स्टोर हो जाता है। बॉडी सोचती है कि ये नालायक कभी काम करेगा तो मुझे यूज कर देगा as a source of energy, but तुम ये कभी यूज करते नहीं हो। रोटी स्वाद लगी, दो, दो की बजाय तुम्हें चार रोटी खा ली, सब्जी स्वाद लगी तो, है ना, वो एक्स्ट्रा फूड स्टोर हो जाता है in the form of glycogen. कहाँ स्टोर होता है? मसल्स में स्टोर होता है या फिर लीवर में स्टोर होता है, और कुछ समय बाद वो फैट में कन्वर्ट हो जाता है। तो ग्लाइकोजन को सोर्स ऑफ इमरजेंसी एनर्जी भी बोलते हैं। और इसके अलावा बीटा ग्लाइकोसाइड लिंकेज। हाँ अच्छा मुझे बताओ, सेलुलोज और स्टार्च में फर्क क्या होता है यार? सेलुलोज और स्टार्च में फर्क क्या होता है? फर्क, डिफरेंस पूछ रहा हूं मैं, ये तो वो तो पता है दोनों पॉलीसेकेराइड है यार। ये भी ग्लूकोज का पॉलीमर है, ये भी ग्लूकोज का पॉलीमर है, दोनों ही ग्लूकोज का पॉलीमर है, बट बेसिकली क्या होता है, ये बीटा डी पॉजिटिव ग्लूकोज का पॉलीमर है, बीटा डी पॉजिटिव ग्लूकोज का पॉलीमर है, और ये अल्फा डी पॉजिटिव ग्लूकोज का पॉलीमर है। हाँ इसमें फर्क होता है, ये बीटा डी पॉजिटिव ग्लूकोज का पॉलीमर है, अल्फा डी पॉजिटिव ग्लूकोज पॉलीमर है। इसका मतलब यदि आपको भूख लगेगी तो आप क्या करोगे? आप स्टार्च खाओगे, सेलुलोज खाओगे? चाहिए तो ग्लूकोज, चाहिए तो ग्लूकोज चाहिए ना यार, बट फिर भी हम सेलुलोज नहीं खाते यार, लकड़ी थोड़ी खाएंगे। क्यों नहीं खाएंगे? क्योंकि हमारे इंटेस्टाइन में जो एंजाइम्स होते हैं ना, वो बीटा ग्लाइकोसिडिक लिंकेज को तोड़ नहीं पाते हैं। तो इसमें बीटा लिंक्स होते हैं जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग होते हैं, तो हमारे एंजाइम्स बीटा ग्लाइकोसिडिक लिंकेज को तोड़ नहीं पाते हैं, एक्सेप्ट लैक्टोज के अंदर जो प्रेजेंट होता है। लैक्टोज यानी कि मिल्क शुगर में जो होता है, तो दूध भी जल्दी से पचता नहीं है क्योंकि उसमें बीटा लिंक्स होते हैं, बीटा लिंक टूटते नहीं है दोस्त जल्दी से। तो हम स्टार्च में अल्फा डी पॉजिटिव ग्लूकोज होता है। अच्छा अब क्वेश्चन कर लो, इनकरेक्ट, ये भी, ये भी सही है। एमाइलोज, अच्छा सुनो, स्टार्च में ना, स्टार्च में दो भाग होते हैं, दो हिस्से होते हैं, एक 20% मान लेते हैं, एक 80% मान लेते हैं। ये, ये तो होता है एमाइलोज, क्या होता है बेटा? एमाइलोज। और ये क्या होता है? एमाइलोपेक्टिन, एमाइलोपेक्टिन होता है ये, ऊपर ही घुमा रहा हूं इसके। अब एमाइलोज में ना, एमाइलोज में एमाइलोपेक्टिन फर्क क्या होता है? इसमें ये भी अल्फा डी पॉजिटिव ग्लूकोज का पॉलीमर होता है, ये भी अल्फा डी पॉजिटिव ग्लूकोज का पॉलीमर होता है, बट पता फर्क क्या होता है? फर्क क्या होता है, इसमें C one C four linkage होते हैं, इसमें सी वन सी फोर के अलावा C one C six linkage होते हैं। अब इसका मतलब क्या हुआ, जिसमें ज्यादा प्रकार के लिंकेज है ना उसमें शाखाएं आती है, ब्रांचिंग आती है, ये लीनियर होते हैं, लीनियर। तो ये स्टेटमेंट गलत है। Amylose is a branch chain polymer, ये स्टेटमेंट गलत है, लीनियर चेन पॉलीमर होता है ये। तो ये statement third will be incorrect, ठीक है। ओके, आगे चले भाई साहब, रटना पड़ेगा, I am helpless. और क्या रटना पड़ेगा बता देता हूं आपको मैं। ये ना, ये बेटा निनहाइड्रिन होता है, ये वाला कंपाउंड, ये रहा, ये निनहाइड्रिन है, निनहाइड्रिन। ये रिएक्शन करता है अल्फा अमाइनो एसिड के साथ और बनाता है, कॉम्प्लेक्स बनाता है ये वाला, खत्म बात। इसको र्यूमन्स पर्पल बोलते हैं, र्यूमन्स पर्पल नाम लिखा हुआ ना यार, कहाँ गया, आ, लिखा हुआ ना यहाँ पर देखो, र्यूमन्स पर्पल, पर्पल कलर कॉम्प्लेक्स बनता है ये वाला। निनहाइड्रिन रिएक्शन करता है अल्फा अमाइनो के साथ, र्यूमन्स पर्पल बनता है। एक बार ये आया क्वेश्चन, बट ठीक है, पता होना चाहिए, र्यूमन्स पर्पल बनता है, पर्पल वायलेट कलर का कॉम्प्लेक्स बनता है। प्रोटीन की पहचाने का टेस्ट होता है, प्रोटीन हो या अल्फा अमाइनो एसिड हो उसको पहचाने का टेस्ट होता है ये। चलें आगे, चलो ये तो पता ही आपको, not true about enzymes. Enzymes क्या करते हैं यार, रिएक्शन को फास्ट करते हैं, जस्ट लाइक ए कैटलिस्ट। क्या हर एंजाइम, वो पढ़ते थे ना बचपन में नाइन टेंथ क्लास में पढ़ते थे लॉक एंड की कॉन्सेप्ट है ना, ऐसे जुड़ जाएगा तभी एंजाइम काम करेगा किसी पर्टिकुलर चीज पर। हर कोई एंजाइम हर किसी फूड पार्टिकल पे काम नहीं करता है। तो स्पेसिफिक एंजाइम इस पेप्सिन ही इसको पचाएगा, जाइमेज इसको पचाएगा, ये है ना, डाइजेशन का काम इनका फंक्शनल स्पेसिफिक होता है ना यार। तो दोस्त ऐसा है, तो enzymes are non specific for a reaction, ये स्टेटमेंट गलत है। Enzymes are specific, not they are not non specific, rather they are specific. And बाकी स्टेटमेंट सही है। आप uh, जैसे ना कहते हैं ना, ज्यादा हीटिंग पे प्रोटीन क्या होता है, डीनेचुराइज होता है, डीनेचुरल हो जाता है, डीनेचुरेशन है ना, प्रोटीन नष्ट हो जाता है ज्यादा गर्म करने से। तो वही है, एंजाइम का भी टेम्परेचर बढ़ाओगे तो एंजाइम काम करना बंद कर देते हैं, कम कर देते हैं। तो टेम्परेचर ऑप्टिमम होना चाहिए। बॉडी का टेम्परेचर 37 डिग्री, बुखार हो गया तो डाइजेशन पूरा हो जाता है। क्यों? एंजाइम्स फंक्शन नहीं कर पाते प्रॉपर तरीके से, टेम्परेचर हाई, एंजाइम्स डिसफंक्शनल हो जाते हैं। ठीक है जी, ओके, ये रहा। एक काम करना, एक ट्रिक रट लेना, ट्रिक बता रहा हूं मैं। One two three five six seven और नौ बारह, ये आठ अमाइनो एसिड्स होते हैं। टी आर, इसको क्या बोलते हैं, टी आर थायमिन, राइबोफ्लेविन, और इसका एक नाम और था, भूल गया, चलो छोड़ो। पी पी बी, और ये आपका है एफ, और ये साइनोकोबालामिन। अब मैं तो बताता हूँ क्या है यार, देख लेता हूँ ना, याद नहीं आ रहा मुझे, चल छोड़ो बाद में देखते हैं। ये तो होता है thiamine, one two three, B one thiamine होता है, टू राइबोफ्लेविन होता है, थ्री का नाम छोड़ो, एक बार देख लेना आप एनसीईआरटी में। पी का नाम होता है पायरिडॉक्सिन, नियासिन, टीआरएन, हाँ TRN, thiamine, riboflavin, niacin, TRN, ट्रन ट्रन ट्रिन ट्रिन, रट लेना ऐसे, मैं भी रट, रट लूंगा ऐसे, मुझे भी याद ऐसे ही रहता है। One two three trin trin TRN, five six seven PPB. और अच्छा तुम बताओ ये विटामिन बी ट्वेल्व तो पता है ना यार, बहुत फेमस है यार, साइनोकोबालामिन, कोबाल्ट होता है इसके अंदर। पूछेंगे किसके अंदर कोबाल्ट होता है, तो विटामिन बी ट्वेल्व के अंदर साइनोकोबालामिन, है ना। ये फॉलिक एसिड आती है ना मार्केट में, टेबलेट्स आती है येलो कलर की, फॉलिक एसिड की शॉर्टेज होती है लोगों को खाने पीने में ना, तो फॉलिक एसिड डॉक्टर्स कई बार टेबलेट्स रिकमेंड करते हैं, वो बी नाइन होता है। ये पांच, पांच से मैंने इसको बोलते हैं पेंटाथेनिक एसिड, पी से फाइव पेंटाथेनिक एसिड। ये सी सिक्स है ना, विटामिन बी सिक्स, पायरिडॉक्सिन, ये रहा, ये रहा लिखा हुआ ना यहाँ पर, कहाँ गया, ये रहा पायरिडॉक्सिन, ये बी सिक्स होता है। नालायकों ने गंदा क्वेश्चन पूछा बच्चों से तंग करने के लिए। टी थायमिन वन वाला, ये रहा। अब बताओ, कर लो बात, मैं कह रहा ना आपका ये एडवांस लेवल पे चलते हैं भाई साहब। तो आंसर क्या होगा इसका, B one and B six कहाँ है, ये रहा। तो T R N, trin trin, PPB और vitamin B twelve cyanocobalamin, vitamin B nine तो बता दिया मैंने, फॉलिक एसिड के कैप्सूल चलते हैं मार्केट में यार, कैप्सूल नहीं टेबलेट चलती हैं, ये दो तो पता ही होना चाहिए। ये लोग सप्लीमेंट के तौर पे खाते भी हैं बहुत ज्यादा, है ना, folic acid and cyano vitamin B twelve मैं भी खाता हूँ। चलो, और ये बिकासुल होता है, बिकासुल बी कॉम्प्लेक्स, वो बी कॉम्प्लेक्स क्या होता है, उसमें आठों विटामिन बी होते हैं यार, बिकासुल में आठों का एक कॉम्बिनेशन होता है अलग अलग रेशियो में। चलो चलें आगे। वाटर सोल्यूबल प्रोटीन आप पढ़ते हो, टर्शरी स्ट्रक्चर, एक होता है ग्लोबुलर प्रोटीन्स और एक होता है फाइब्रस प्रोटीन। ये जो होते हैं ना अल्फा हेलिक्स होते हैं, अल्फा हेलिक्स सेकेंडरी स्ट्रक्चर, वो ये बनाता है। जो होता है बीटा प्लीटेड शीट, वो ये बनाता है यार दोस्त। और इसमें पता कौन से एग्जांपल आते हैं फाइब्रस में, ये आते हैं आपके केराटिन, अरे होता है ना बालों में केराटिन, मसल्स में होता है ना मायोसिन, और एक होता है ना कोलेजन, आप कितने जल्दी बूढ़े हो गए या कब तक जवान रहोगे कौन डिसाइड करेगा? कोलेजन। आपकी बॉडी में कोलेजन, आपकी स्किन अच्छी होगी, कोलेजन अच्छा होगा तो रिंकल्स नहीं पड़ेंगे बुढ़ापे तक, कोलेजन होना, होना चाहिए। ये मायोसिन मसल्स में होते हैं, है ना। केराटिन बालों में या जो जानवर के खुर होते हैं, खुर, है ना, केराटिन, ये फाइब्रस होते हैं। और ये सब क्या होता है? वाटर इंसोल्युबल, ये घुलते नहीं है पानी के अंदर। और ग्लोबुलर में क्या होता है? ये आता है जनाब एग प्रोटीन, एल्बु, एल्बुमिन। और जो होता है ना आपका इंसुलिन होता है, अरे हार्मोन होता है ऐसे बेसिकली ये, है ना, हार्मोन होता है ये। बट आप सोचो ना इंसुलिन या डायबिटीज पेशेंट में शॉर्टेज होती है ना यार, तो ऑब्वियसली ब्लड में क्या होता है इंसुलिन, तो ब्लड में जो है तो वो वाटर सोल्यूबल होगा ना यार, तो इंसुलिन क्या है? वाटर सोल्यूबल है। और इसी टाइप से ना आपका एक होता है, एक क्या कहते हैं उसको, एंजाइम्स, ये याद रखो भैया, ये तीनों आते हैं वाटर सोल्यूबल में, ये तीनों आते हैं वाटर इनसोल्यूबल में। अब ये मत सोचना कि पेपर में आ गया क्वेश्चन ये वाला, तुमने आंसर टू कर दिया, भैया अब इन्होंने इस बार एल्बुमिन पूछ लिया, अगली बार कुछ और पूछ लेंगे, तो पता होना चाहिए कौन सा वाटर सोल्यूबल है कौन सा वाटर इनसोल्यूबल है। चलें आगे चलें, ये लो, ये सबसे गंदा क्वेश्चन लगा था मुझे। आ, वही यार प्यूरिन्स पायरिमिडिन्स के स्ट्रक्चर याद होने चाहिए बच्चे को। Purines AG, pyrimidines CUT cut, cytosine uracil thymine. अब यार मैं तुम्हें सच बताऊं, ये खुद क्वेश्चन मैंने खुद नहीं देखा आपको बताने से पहले ये क्या दिया हुआ है, है ना, कॉम्प्लीमेंट्री बेस ऑफ, तो ये स्ट्रक्चर थायमिन है, क्योंकि मैंने आपको बताने पहले देखा बुक में तो मुझे पता लगा, अदरवाइज मुझे पता नहीं था थायमिन है। तो ये मुझे पता था कि एडिनिन और थायमिन आपस में जुड़ते हैं, थायमिन जुड़ते हैं, तो यदि थायमिन है तो बताओ किसका इसका कॉम्प्लीमेंट बेस क्या होगा, एडिनिन। अब आपको सर हम कैसे करेंगे भैया, ये क्वेश्चन आपसे थोड़ा डिफिकल्ट है, या तो स्ट्रक्चर याद करो, मैंने तो याद नहीं किए हुए, बच्चे पूछते हैं तो मैं किताब से देके बता देता हूँ, कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर्स हैं, और मेरा रिकमेंडेशन है, है ना, नमस्ते कर दो ऐसे क्वेश्चन को तो ठीक है ना, क्योंकि रट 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 के तुम गलती करोगे फिर ना कोई गलती हो जाएगी उसमें, और इसके आने की संभावना बहुत ही कम होती है वैसे तो, ठीक है। चलो ये रहा, बताओ मोनोसैकेराइड को डिस्टिंग्विश कैसे करेंगे डाइसैकेराइड से, बताया था शुरू में बर्फो टेस्ट से, है ना, बर्फो टेस्ट शुरू शुरू में देख लिया था हमने, डिस्कस कर लिया था ये। अब आप ये मत पूछना सर बर्फो टेस्ट होता क्या है, हल्का से बता देता हूं। कोई भी मोनोसैकेराइड, कोई भी मोनोसैकेराइड भले ग्लूकोज भले फ्रक्टोज हो, रिएक्शन करवाते हैं क्यूप्रिक एसिटेट के साथ और ये बनाता है क्यूप्रस ऑक्साइड।
प्लस टू से प्लस वन में आ जाता है यार, है ना। और यहाँ पर रेड, रेड कलर का पीपीटी बनता है यहाँ पर, ये होता है बरफोर्ड टेस्ट। अब क्या करो इसको पढ़ के, आपको ऐसा इसका महत्व पता होना चाहिए कि मोनोसैकेराइड को डिस्टिंग्विश करता है डाइसैकेराइड से या पॉलीसैकेराइड से। मोनोसैकेराइड पहचानने का तरीका है बरफोर्ड टेस्ट, ये पता होना चाहिए। ये रिएक्शन थोड़ी पता होनी चाहिए, जो रिएक्शन तुम्हें पता होनी चाहिए वो तुम क्वेश्चन गलत ना करके आना यार। एल्डोल, कैनिजारो, पर्किन्स, इसको जान के क्या करोगे। चलो जी, कंपाउंड है कि डी गैलेक्टोज एंड डी ग्लूकोज, तो वही क्वेश्चन रिपीट हो गया। गैलेक्टोज एंड ग्लूकोज किससे बनता है? लैक्टोज से, मिल्क शुगर से। चलिए आगे बेटा, चलो वैसे क्वेश्चन रिपीट बहुत ज्यादा हो रहे हैं यार। आउट ऑफ ये रहा, ये, ये रहा फॉर्म है यार, ये ना यूरासिल के अलग अलग फॉर्म बनाए मैंने, टोटो में शो किया हुआ, इनोल बनाया हुआ है। अब ये फॉर्म, इस फॉर्म में ना यूरासिल एग्जिस्ट करता है आरएनए के अंदर, है ना। पायरिमिडिन बेस है, शुरू में बताया था CUT cut, cytosine, uracil, thymine क्या आते हैं, पायरिमिडिन बेस की कैटेगरी में आते हैं। यूरासिल थायमिन में फर्क क्या होता है, थायमिन में एक एडिशनल मिथाइल लगा होता है, यूरासिल में मिथाइल नहीं होता है, थायमिन में एडिशनल मिथाइल होता है। तो ये यूरासिल है यार, और ये ना ये, ये एसिडिक एच है, ये वाला हाईली एसिडिक एच है, ये ज्यादा एसिडिक नहीं है, ये ज्यादा एसिडिक है, just like active methylene compound. तो बस इस फॉर्म एग्जिस्ट करता है। ये फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है, एक फैक्ट है ये। और ऐसे क्वेश्चन को हमें नमस्ते बोलना चाहिए। हमें सौ परसेंट क्वेश्चन नहीं करने, हमें दस में से नौ क्वेश्चन हो जाए हमारे ऑर्गेनिक के, तो you should be more than happy. Hydrolysis of sucrose gives glucose and fructose, एक बनेगा अल्फा, एक बनेगा बीटा, तो एक बीटा है। अच्छा इसमें पता है गलती क्या है, इसमें, इसमें गलती है दोस्त, आ, ये हाँ सही है, सही है, सही, ये गलती नहीं है, सॉरी सॉरी मैंने गलत, मैं गलत हूँ। ये ना ये हाँ ये आपका डी वाला लीवो ही होता है यहाँ पर, तो आंसर ये alpha D positive glucose, beta D negative fructose, answer क्या हो जाएगा, फर्स्ट हो जाएगा ये, ठीक है, कोई गलती नहीं है। डी फ्रक्टोज लीवो होता है, याद रखना ये बात। ग्लूकोज में डेक्स्ट्रो होता है डी ग्लूकोज, बट फ्रक्टोज में लीवो होता है जनाब। अरे मैं आपके क्वेश्चन नहीं पढ़ पाया बीच में। आ, sir top five OC chapters for mains according to you. अरे मेरे अकॉर्डिंग पांच चैप्टर बताओ आप। आ, यार दोस्त ऐसा है, पांच चैप्टर सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर आता है आपका एल्काइल हैलाइड, सेकंड चैप्टर आता है एल्डिहाइड कीटोन्स, थर्ड चैप्टर आप, आपका आता है एरोमेटिक कंपाउंड, इन टर्म्स ऑफ इंपॉर्टेंस। और फिर चौथा चैप्टर आप मान के चलो अल्कोहल, और पांचवा चैप्टर मान के चलो बायोमोलिक्यूल, फिर अल्कोहल, फिर बचा बचा कुछ पांचवा चैप्टर मान लो आप, बट ये तीन चैप्टर सबसे इंपॉर्टेंट है। ओके, अच्छा हटाओ इन बातों को, आगे चले। तो दोस्त ऐसा है, ऐसा है, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। Which one of the following compounds contains C1 C4 glycosidic linkage? अब बताओ वही बात आ गई ना, C1 C4 linkage किसमें होगा? माल्टोज में होता है और लैक्टोज में होता है, बट माल्टोज में अल्फा अल्फा होता है और लैक्टोज में बीटा बीटा होता है, है ना। तो आंसर क्या होगा? लैक्टोज। सुक्रोज में कौन सा होता है? वन टू होता है ना, वन टू। चलिए इस पे आए, आ, इसका आंसर शायद गलत दिया हुआ यार, इसका आंसर ना ये दिया हुआ आंसर वन दिया हुआ है, बट आंसर गलत होगा, टू सेलुलोज होगा इसका आंसर। करेक्शन कर लेते हैं, बताता हूँ मैं। सेलुलोज है ना, सेलुलोज बताओ किसका पॉलीमर है? बीटा डी पॉजिटिव ग्लूकोज का, बीटा डी पॉजिटिव ग्लूकोज का। आपने क्या किया, आपने इतने एसिड की प्रेजेंस में आपने सेलुलोज को ब्रेक डाउन कर दिया, तोड़ दिया। किसके अंदर तोड़ दिया? बीटा डी पॉजिटिव ग्लूकोज में तोड़ दिया। ओके, और ये क्या बन गया? वाई बन गया, वाई, ये वाई बन गया। और वाई ने रिएक्शन किसके साथ की? ब्रोमीन वाटर के साथ। तो ब्रोमीन वाटर क्या करेगा? एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, वो क्या करेगा? एल्डिहाइड को ऑक्सीडाइज करेगा, किसके अंदर? कार्बोक्सिलिक एसिड के अंदर। और जैसे शुरू में पढ़ा था पहला पहला क्वेश्चन, तो बताओ क्या बनेगा? बनेगा ना ये आपका ग्लूकोनिक एसिड। ये रहा, सारे OH राइट में नंबर तीन पे OH लेफ्ट में आता है, दैट्स इट। ये क्या है? ग्लूकोनिक एसिड है। तो आंसर क्या होगा? टू सेलुलोज। क्यों सेलुलोज में क्या होता है? बीटा ग्लाइकोसिल लिंकेज होता है, स्टार्च में तो अल्फा होता है यार दोस्त, इसलिए <clears throat> इसका आंसर सेकंड होगा। चलिए इस पे आओ फटाफट। When sugar X is boiled, B is rotatory and D A क्या है? ये रहा सैकरिक एसिड। अच्छा ये सैकरिक एसिड क्या होता है यार? ग्लूकोज के ऑक्सीडेशन से बनता है। दोनों ऊपर वाले ग्रुप, ऊपर वाले और नीचे वाले ग्रुप को कर दो ऑक्सीडाइज, कार्बोक्सिलिक में कर दो, तो उसको क्या बोलते हैं? ग्लूकैरिक एसिड या फिर सैकरिक एसिड, एक ही बात होती है, है ना। तो ऐसा करते हैं, ये आंसर तो मुझे पता लग गया क्या है, ये क्या आपका, ये आपका होगा सुक्रोज। कैसे पता लगा मुझे आंसर? देखो ये ग्लूकोज है, ये ग्लूकोज है, इसको कर दो ऑक्सीडाइज, इसको कर दो ऑक्सीडाइज, तो क्या बनेगा? ये बनेगा सैकरिक एसिड, ये बन गया सैकरिक एसिड।
तो बताओ ए क्या होगा, ग्लूकोज, और ये बताओ बी फ्रक्टोज क्या होता है, लीवर रोटेटरी। तो हमें पता ही है कि डी पॉजिटिव ग्लूकोज और डी नेगेटिव फ्रक्टोज के मिलने से क्या बनता है, सुक्रोज। तो आंसर क्या होगा, टू सुक्रोज। चलिए बच्चों आगे चलते हैं, थर्टी सिक्स क्वेश्चन हो चुके हैं, करीबन करीबन इतने ही क्वेश्चन पे पेंडिंग है यार, सिक्सटी फाइव क्वेश्चंस। चलिए सी अल्फा ग्लूकोज या बीटा फ्रक्टोज, अब ये क्वेश्चन बार बार क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। ग्लाइकोस लिंकेज वन और टू के बीच में लिंकेज किसके बीच में होगा, सुक्रोज के बीच में होगा, alpha glucose beta fructose sucrose. ठीक है जी, सेम चीज रिपीट हो रही है जो हम पहले डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी। आगे आए, which one of the following is reducing sugar. भैया आप एक काम करो, इसमें हेमिएसिटल लिंक ढूंढ लो आप, हेमिएसिटल लिंकेज ढूंढ लो आप, ये वाला लिंक जिसके अंदर ये लिंक प्रेजेंट होगा ना वो शुगर रिड्यूसिंग होगा यार। तो ये रहा, दिख रहा मुझे ये ईथर, ये अल्कोहल, इसमें दिख रहा है कैसा लिंक? नहीं दिख रहा मुझे तो। इसमें दिख रहा है जनाब? नहीं दिख रहा ऐसा लिंक तो, इसमें भी नहीं है। आंसर क्या होगा, फर्स्ट हेमिस लिंकेज होना चाहिए, हेमिस लिंकेज होगा तो शुगर रिड्यूसिंग होगा। एनिमल स्टार्च डिस्कस किया था अभी, ग्लाइकोजन में होता को बोलते हैं, एक्स्ट्रा खाते हो लीवर में स्टोर होता है ग्लाइकोजन एनिमल स्टार्च। अच्छा ये एक अच्छा क्वेश्चन है वैसे तो, वेरी स्लोली यार वो नाम था ना आपका, क्या नाम था उसका, मैंने बोला था सेलीवेनोव टेस्ट। तो इन द वेरी बिगिनिंग मैंने बताया था आपको एल्डोज और कीटोज को डिस्टिंग्विश करने के लिए सेलीवेनोव टेस्ट यूज करते हैं। एल्डोज रिएक्शन करता है स्लो, कीटोज रिएक्शन करता है फास्ट। तो एल्डोज ना, एल्डोज बनाएगा फरफ्यूरल, और अब बताओ वेरी स्लोली रिएक्शन बहुत स्लो करता है, तो बताओ एल्डो शुगर है कीटो शुगर है? एल्डो शुगर, कीटो शुगर का तो रिएक्शन फास्ट करेगा, शुरू में बता चुका हूं इस क्वेश्चन का आंसर में। तो आंसर क्या होगा इसका, एल्डोपेंटोज। एल्डोपेंटोज कर रहा हूं मैं, एल्डोटेट्रोज क्यों नहीं कर रहा यार? क्योंकि भैया आप ये बताओ ना, ये बेटा बाबा, बाबा ये बताओ, ये कंपाउंड होता है फरफ्यूरल, कितने कार्बन है? पांच कार्बन। तो ऑब्वियसली हमें पांच कार्बन तो एल्डोपेंटोज से मिलेंगे ना, एल्डोटेट्रोज से थोड़ी मिलेंगे। हमें एल्डो चाहिए नो डाउट, क्योंकि रिएक्शन बहुत स्लो हो रहा है तो एल्डिहाइड होगा, रिएक्शन फास्ट होता तो कीटो शुगर होता। चलें, और थोड़ा सा करेक्शन यहाँ पर, ये रेड फॉस्फोरस एच कर लेना यहाँ पर यार। तो ग्लूकोज के रिडक्शन से क्या बनता है, नॉर्मल हेक्सेन, ये रहा। ग्लूकोज ब्रोमीन वाटर के ऑक्सीडाइज करने से क्या बनेगा, ग्लूकोनिक एसिड, ये रहा। ग्लूकोज प्लस एसिटिक एनहाइड्राइड बनेगा ग्लूकोज पेंटासिटेट, ये बनेगा सैकरिक एसिड, ये रहा। सैकरिक एसिड क्या होता है, जब दोनों के ऊपर वाले और नीचे वाला दोनों ग्रुप को कर दो कार्बोक्सिलिक ग्रुप में कन्वर्ट ग्लूकोज के, है ना, तो क्या कहलाएगा, सैकरिक। ऊपर वाले को करेगा ऑक्सीडाइज, नीचे वाले को नहीं करोगे तो क्या कहलाएगा, ग्लूकोनिक। इतना ही फर्क होता है।
चलिए अब एक काम करते हैं ना, इसको पहचानना ना आपको, तो फंडा पता क्या होता है, होवर्थ, ये होवर्थ प्रोजेक्शन है, कैसे बनाते हैं, इसको मानो अप, इसको मानो डाउन, ये फंडा होता है। कितने मेंबर रिंग है, one two three four five six member ring है। तो आप चेक करना, ये दोनों क्या आएँगे, अप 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 अप, ये, ये कहाँ है डाउन, ये रहा डाउन, ये अप, ये रहा अप। और यहाँ पर आप करोगे ना even number exchange, even number exchange से क्या होता है, कॉन्फिगरेशन चेंज रहता है ना, चेंज नहीं होता है, तो अल्टीमेटली ये C H two O H भी आपको अप ही मिलेगा, एक्सचेंज करके देख लेना आप। तो ये सब ग्रुप आएँगे अप अप, तो ये होगा होवर्थ प्रोजेक्शन। तो आंसर विल बी फोर्थ। ये होगा डाउन। ये तरीका होता है होवर्थ बनाने का, फिशर से होवर्थ में कन्वर्ट, कन्वर्जन इस तरीके से किया जाता है। जस्ट मिनट बेटा, फ्रक्टोज सिंपल क्वेश्चन है, देखो यार लॉजिकली करो आप, C six H twelve O six ये फ्रक्टोज होता है ना। अच्छा अच्छा ये बात बताओ, यदि किसी एल्डिहाइड कीटोन पे रिएक्शन करते हो आप, अ, के सी एन के साथ, एच सी एन के साथ साइनोहाइड्रिन बनाते हो, बना दिया साइनोहाइड्रिन, और अब आपने किया इसका हाइड्रोलिसिस, तो बन जाएगा ये ओ एच सी ओ एच, बन गया, कर दिया हाइड्रोलिसिस। तो दोस्त मुझे बताओ कितने कार्बन का, कितने ऑक्सीजन का या कितने हाइड्रोजन का इंक्रीमेंट हुआ? तो यहाँ पर, यहाँ से यहाँ जाने में आपको कितने कार्बन का बेनिफिट मिला? अ, एक कार्बन ये है ना सी ओ एच, तो एक कार्बन का इंक्रीमेंट हुआ, और ये सी ओ एच है ना बाबा, सी ओ एच चल नहीं रहा मार्कर, ये दो एच हो गए, और यहाँ पर एक, एक ऑक्सीजन है, यहाँ पर, यहाँ पर दो ऑक्सीजन है, यहाँ पर तीन ऑक्सीजन है, तो यहाँ पर दो ऑक्सीजन का इंक्रीमेंट हुआ। अरे समझ में आया मैं क्या कर रहा हूँ? दोबारा देखो, एक कार्बन, एक कार्बन बात बराबर, एक ऑक्सीजन, तीन ऑक्सीजन, कितने का इंक्रीमेंट हुआ? दो ऑक्सीजन का इंक्रीमेंट हुआ, तो C H C O two, H कितना? जीरो, यहाँ पर दो एच आएँगे, एक एच ये रहा, एक एच ये रहा, तो C H two O two का इंक्रीमेंट हुआ। तो बताओ ये जो है ना ए होगा ना ए, तो बताओ ये क्या होगा, सी सेवन एच कितने फोर ट्वेल्व है, कितने हो जाएँगे फोर्टीन, ओ सिक्स है तो यहाँ पर कितने हो जाएँगे ओ एट, तो ये आपका चेक करना C seven H fourteen O eight, ये यहाँ रहा आंसर और यहाँ रहा है। और ये क्या बनेगा, ये तो पता ही आपको फ्रक्टोज का रिडक्शन से क्या बनेगा, सोडियम बोरोहाइड्रेट से नॉर्मल हेक्सेन बन जाए, बन जाएगा ना यार, ये बन जाएगा नॉर्मल हेक्सेन। सोडियम बोरोहाइड्रेट से रिड्यूस किया, पहले बना अल्कोहल, फिर अल्कोहल से क्या किया आपने रिडक्शन किया नॉर्मल हेक्सेन, तो ये क्या आएगा सी सिक्स एच फोर्टीन, तो आंसर क्या आएगा थर्ड।
ओके, तो ये तरीका हुआ। वापिस वही क्वेश्चन बताओ, एमाइलोज, अरे बताया था शुरू में, स्टार्च के दो कंपोनेंट, एक होता है एमाइलोज, एक एमाइलोपेक्टिन। एमाइलोज वाटर सोल्यूबल होता है और 20% पार्ट होता है, एमाइलोपेक्टिन वाटर इनसोल्यूबल होता है, 80% पार्ट होता है अप्रोक्सीमेटली। चावल की जो किस्में होती हैं, क्वालिटीज होती है, वो एमाइलोज और एमाइलोपेक्टिन के परसेंटेज पे डिपेंड करते हैं। बासमती राइस में एमाइलोज अलग होता है, किसी थाईलैंड के राइस में थाई राइस बोलते हैं, बड़ा फेमस क्वालिटी है, उसमें एमाइलोपेक्टिन ज्यादा होता है। तो ये अलग अलग रेशियो के आधार पर चावल की क्वालिटी होती है यार दोस्त। फिलहाल हमें क्वालिटी को मारो गोली, एमाइलोज इज इनसॉल्युबल, ये स्टेटमेंट गलत है, एमाइलोज सोल्यूबल होता है। और amylose in long linear molecule with more than, ये स्टेटमेंट सही है। Yes, amylose is linear polymer of alpha D positive glucose having C one C four linkage. Amylopectin में ब्रांच चेन पॉलीमर होता है हैविंग सी वन सी फोर के अलावा सी वन सी सिक्स लिंकेज। तो इसका आंसर क्या होगा? A is incorrect and B is, sorry, पहला स्टेटमेंट गलत है और दूसरा सही है, तो ये होगा फोर्थ। चलें आगे, प्राइमरी स्ट्रक्चर बताओ। कोई भी प्रोटीन को गर्म कर लो, कोई भी प्रोटीन को गर्म करो, अरे प्राइमरी स्ट्रक्चर क्या होता है? अमाइनो एसिड का सीक्वेंस, उसका बैकबोन, उसकी बैकबोन थोड़ी चेंज होगी यार। आप गर्म करोगे तो हाइड्रोजन बॉन्ड टूटेंगे, वंडर फोर्सेस ब्रेक हो जाएंगे, बट अमाइनो एसिड का सीक्वेंस थोड़ी चेंज हो जाएगा यार। जो सीक्वेंस होता है अमाइनो एसिड का, उसको क्या बोलते हैं? प्राइमरी स्ट्रक्चर। तो it will remain intact, it will, it will not, it will not be changed. चलिए आप मुझे बताओ, टेट्रापेप्टाइड में कितने अमाइनो एसिड होते हैं? तीन पेप्टाइड होंगे और चार अमाइनो एसिड्स होंगे ना यार। तो आंसर क्या आएगा? चार माइनस तीन बराबर एक, आंसर एक आ जाएगा। चलें आगे। ओके ठीक है, चलिए चलो दोस्तों, मुझे क्वेश्चन सोल्व करने हैं, मुझे यहाँ पर पढ़ाना नहीं है भैया, काम पढ़ाने का नहीं है, क्वेश्चन डिस्कस करने हैं। और 65 क्वेश्चन वो भी बायोमोलिक्यूल के कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर्स है ना, बड़ी बड़ी स्ट्रक्चर्स। तो मैं यहाँ पर जिन बच्चों ने चैप्टर पढ़ा हुआ है सिर्फ उनको समझ में आएगा, पढ़ने की उम्मीद से मत बैठना भैया। मैं पेपर डिस्कस कर रहा हूँ कि आपने पहला चैप्टर थोड़ा बहुत पढ़ा होगा, उसके अकॉर्डिंग कर रहे हो, पढ़ाने थोड़ी लग रहा हूँ, कोई क्लास थोड़ी लग रही है, डिस्कशन चल रहा है पुराने क्वेश्चंस का।
तो stability of alpha helix structure of protein depends upon, तो बताओ अल्फा हेलिक्स में क्या होता है, वो स्पाइरल बना, बनाता है अल्फा अमीनो एसिड्स, तो उसमें क्या होते हैं, जो आपने पढ़ा होगा ना एनसीईआरटी बुक में देखा भी होगा, एक स्पाइरल शेप बना होता है, आपस में जुड़े होते हैं, अरे बाबा यूज टाइप से। तो यहाँ पर ना इसके बीच में एच बॉन्डिंग होती है, एच बॉन्डिंग, जिसकी वजह से स्पाइरल शेप मेंटेन होती है। तो अल्फा हेलिक्स स्टेबल कब होगा, जब उसके बीच में क्या होगा, एच बॉन्डिंग होगा। तो ये रहा एच बॉन्डिंग, ये स्ट्रक्चर होगा यार, एच बॉन्डिंग की वजह से वो अल्फा हेलिक्स एक शेप बनता है यार। चलो आगे चलते हैं दोस्त, इस पे आओ, डीएनए और आरएनए फुल फॉर्म बताओ, डीऑक्सीराइबोस और ये क्या राइबोस। तो डीएनए में क्या होता है, बीटा डी टू डीऑक्सीराइबोस, हाँ ठीक है आंसर दिया यार, ऑप्शन ही ये रहा आंसर ये दिया हुआ है। डी का मतलब क्या है, डीऑक्सीराइबोस, फुल फॉर्म पूछ रहा है आपसे इनडायरेक्टली, डीऑक्सीराइबोस। और आरएनए फुल, फुल फॉर्म क्या होता है, राइबोस न्यूक्लिक एसिड। तो ये डीऑक्सीराइबोस और ये राइबोस। आप स्ट्रक्चर जानना चाहते हो तो स्ट्रक्चर जान लो, ये स्ट्रक्चर होता है राइबोस का, O H, O H, O H, C H two O H, ठीक है। इसमें आओ, और डीऑक्सीराइबोस में क्या होगा, एक काम करना यार दोस्त, एक काम करना, ये नंबर टू कार्बन है ये वाला, ये वाला ओ एच, यहाँ से एच कर, यहाँ पर एच कर देना यार। तो बताओ आपने क्या किया, चेंज क्या किया आपने, आपने इसको चेंज कर दिया, इस ओ एच की जगह एच कर दिया, ऑक्सीजन हटा दिया, डीऑक्सीराइबोस कर दिया आपने। तो एक राइबोस होता है, एक डीऑक्सीराइबोस होता है। Structure protein that is unaffected by heating, फिर वो क्वेश्चन रिपीट हो गया, प्राइमरी स्ट्रक्चर अभी हमने डिस्कस किया था, ये रिपीट क्वेश्चन हो गया। चलिए आगे चलते हैं। Total number of tripeptide possible by valine and proline. अब मुझे बताओ भैया, दिमाग लगाओ थोड़ा सा, ठीक है ना। चलो, वैलिन प्रोलिन में कितने ट्राइपेप्टाइड, क्या ट्राई पूछा ना ट्राइपेप्टाइड, तो देखो वैलिन वैलिन जुड़ सकते हैं, प्रोलिन प्रोलिन जुड़ सकते हैं, और ऐसा भी हो सकता है ना वैलिन वैलिन, दो वैलिन एक प्रोलिन जुड़ जाए। अब मुझे वीवीपी और पीवीवी ये सेम बात होगी, अलग अलग बात होगी? अलग अलग बात होगी ना यार। वैलिन वैलिन प्रोलिन और प्रोलिन वैलिन वैलिन अलग बात होगी, क्योंकि यहाँ पर शुरू में यहाँ पर क्या आएगा, एन एच टू आएगा। ओके, ये पता होना चाहिए पहले, मैं आपको हिंट्स सोल्व करवा रहा हूं क्वेश्चन, तो ये बातें पहले पढ़ी होनी चाहिए अपने, वीवीपी या पीवीवी। अब एक काम करें, वीपीवी वैलिन प्रोलिन वैलिन, उल्टा करो तो सीधा करो, एक ही बात है। अच्छा सिमिलरली अभी मैंने क्या किया, दो वैलिन एक प्रोलिन लिया, अब क्या करूंगा, दो प्रोलिन एक वैलिन, दो प्रोलिन एक वैलिन, ऐसे लगो पीपीवी एंड वीपीपी, ये दोनों सेम बात है क्या अलग अलग बात है? अलग अलग बात है। आपको जोड़ना आना चाहिए यार, सीधी सी बात ये है। एन एच टू लेफ्ट में आएगा, यहां पर राइट में क्या आएगा, सीओएच कार्बोक्सिलिक ग्रुप आएगा। इसमें वैलिन में एनएच ग्रुप लेफ्ट में आएगा और प्रोलिन के साथ सीओएच ग्रुप आएगा।
ओके, और सिमिलरली पी वी पी हो जाएगा। तो कितने हमारे पास बन जाएंगे, छह और तीन आठ। ठीक है बेटा, तो पहले से पढ़ा होना चाहिए भैया, ये काम पढ़ाने का नहीं है मेरा, सिर्फ मैं आपको दे रहा हूं आंसर डिस्कशन, थोड़ा सा हिंट मिल जाए, जिसको बच्चों को पहले से आता है उसको आएगा समझ में, जिसको पहले नहीं आता एंजॉय बेटा, है ना। काम पढ़ाना थोड़ी है यहाँ पर, काम यहाँ पर क्वेश्चन डिस्कस करना है। ये पढ़ाऊंगा क्या, ये कैसे बनाते हैं। चलिए आगे चलते हैं। अभी तो मेरे दोस्त मैं बताऊं, मुझे अल्फा ये पहचानना है। हाँ बच्चा कहता है कोई ट्रिक है क्या इसका, मैं तुम्हें ट्रिक बताता हूँ, एक अच्छा सा ट्रिक है इसका, है ना। इसको साइड में रखो इस क्वेश्चन को, मैं तुम्हें ट्रिक बताता हूँ। देखो दोस्त ऐसा होता है, ये मैं ग्लूकोज में बना के दिखाता हूँ, ग्लूकोज, ठीक है, बनाया ग्लूकोज। अब एक यार काम रखना, ए, मैं देखो क्या बना रहा हूँ, मैं बना रहा हूँ डब्लू, क्या बोला मैंने, डब्लू, डब्लू ऐसे बनाऊंगा, डब्लू बताऊं कैसे बनाऊंगा W. Listen to me again, यहां रखना, चलो कलर चेंज करते हैं, यहां रखना O H, O H, O H, O H, C H two O H. ये जो है ना बेटा, ये बीटा डी पॉजिटिव ग्लूकोज होता है, ये बीटा डी पॉजिटिव ग्लूकोज है, ये डब्लू डब्लू डब्लू, ये बीटा डी पॉजिटिव ग्लूकोज होता है। तो नंबरिंग करें एक बार, नंबरिंग कर लेते हैं यहाँ पर, ये वन नंबर, या कलर चेंज करते हैं, मजा नहीं आता है ना। ये कलर, ये आपका कौन सा है, वन नंबर, ये टू, ये थ्री, ये फोर और ये फाइव और ये सिक्स नंबर है। तो ये क्या है, बीटा डी पॉजिटिव ग्लूकोज है। आप मुझसे पूछो sir alpha D positive glucose क्या होता है, तो इसको पलटी मार देना यार, अल्फा बन जाएगा। तो what you have to learn, W रटना, डब्लू, डब्लू से क्या हो जाएगा, बीटा डी पॉजिटिव ग्लूकोज आ जाएगा। अच्छा सिमिलरली ना, सिमिलरली ऐसा करते हैं, ऐसा करते हैं, आ, अब मैं तुम्हें बताता हूं फ्रक्टोज कैसे पहचानते हो आप। ये बनाया फ्रक्टोज, उल्टा एन का निशान, मूवी देखी ना हैरी पॉटर, उसे मत्थे पे निशान होता है, मत्थे पे वो एक वो आता ना, क्या कहते हैं, कौन सा निशान होता है हैरी पॉटर में, मूवी देखा होगा ना उसमें, क्या कहते हैं, लाइटनिंग का मार्क होता है उसे फोरहेड पे। तो वैसे ही याद रखना आप, कैसे, मैं यहाँ पर क्या पता क्या बना रहा हूँ, वो उल्टा एन बनाऊंगा, उल्टा एन कैसे देखना, ऐसे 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 उल्टा एन बना रहा हूं मैं, वही हैरी पॉटर वाला मार्क। अच्छा कैसे बनेगा ये, C H two O H, O H, O H, और ये बनेगा आपका सी एच टू ओ एच।
बट ना नंबरिंग इसमें एक काम करना ना यार, समय कम है, मैं बहुत जल्दी बता रहा हूं। वन टू थ्री फोर फाइव और ये सिक्स, इसमें काम पता क्या करना, यहां पर OH लगा देना, यहां पर इधर इधर क्यों लगा देना, जब भी ग्लूकोज और फ्रक्टोज जोड़ते हैं ना, हम क्या करते हैं OH OH मिला के वाटर निकालते हैं ना, बनाते हैं ना ग्लाइकोसिडिक लिंकेज यार, वही पैटर्न है यहाँ पर। तो यहाँ पर एक एडिशनल OH लगा होता है, तो उल्टा एन याद रखना। और ये पता क्या है, ये बीटा डी नेगेटिव फ्रक्टोफ्यूरेनोज है, ये फ्रक्टोफ्यूरेनोज। तो मैं क्या करता हूं, इनफैक्ट मैं बताऊं आपको, मैं जब मुझे बनाना मुझे बनाना हो अल्फा, तो मैं इसको पलटी मार दूं, यहां से अल्फा बन जाएगा। तो मुझे ये दो स्ट्रक्चर याद रहते हैं, इसी के आधार पर पूरा चैप्टर चल जाता है। तो ये बीटा, अब एक काम करो, पहचान लेना अब आप इसको अपने हिसाब से। जैसे ये दिया हुआ है, बताओ इसमें ना आप चेक करो, इसमें दिख रहा है वो डब्लू, दिखा डब्लू, ये डब्लू कहाँ है, डब्लू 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 यहां है मेरे दोस्त, बीटा ये रहा बीटा, ठीक है। अब आपको दिखेगा एक उल्टा एन का निशान, वो देखते हैं, C H two H O H O H C H two H है ना, तो C H two H O H O H C H two H, दिख रहा है वो वाला निशान, ये वाला सेम है, इसने इसको पलट के बनाया हुआ है, ऐसे पलट के बनाया हुआ ये। तो बताओ ये क्या है, एस वाला, ये ये स्ट्रक्चर हो जाएगा बीटा डी नेगेटिव फ्रक्टोफ्यूरेनोज, राइट। एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, चलिए। और अब अल्फा बनाना है तो आप इसको चेंज कर लेना, इसको जब इसको चेंज करोगे ना तो अल्फा बन जाएगा। देखो ये देखो, ये रहा अल्फा, इसी को चेंज किया हुआ ना यार, इसी को, तो अल्फा बन जाएगा ये। जब आप इसको चेंज करोगे ना, इसको चेंज करोगे यहाँ से, यहाँ नहीं चेंज किया हो गया, किया हुआ ना, इसको चेंज करो तो ये अल्फा बन जाएगा। देखो ये, ये चेंज किया हुआ है तो ये अल्फा बन जाएगा, ये वाला, ये आपका अल्फा बन जाएगा। जस्ट थोड़ा गलत, ये माइक मार्क गलत कर दिया वाला है ना, तो ये दोस्त ये वाला अल्फा बन जाएगा, ये ये फ्यूरेनोज है ना, फ्यूरेनोज सॉरी, तो ये गएगा अल्फा, ये पायरेनोज है, ये बन जाएगा। तो वो कॉन्सेप्ट पता आना चाहिए यार, ये मैं क्लास में रेगुलर क्लास में पढ़ाता हूँ, और तो मैंने डिस्कस करना तो बता दिया मैंने आपको। ओके ओके, चले बेटा आगे चलो यार। Number of cyclic tripeptide form, यार दोस्त ऐसा है, इसको ऐसे करो क्वेश्चन को, जस्ट मिनट जस्ट मिनट बेटा, दो मिनट रुकना यार। दो अमीनो एसिड है A and B, A A A, क्या बन गया ट्राइपेप्टाइड, बी बी बी, क्या बन गया साइक्लिक ट्राइपेप्टाइड, ए ए और बी, या बी बी ए, ये तीन चारों क्या है, साइक्लिक ट्राइपेप्टाइड है। तो कितने साइक्लिक ट्राइपेप्टाइड पॉसिबल है? चार साइक्लिक ट्राइपेप्टाइड पॉसिबल है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा फोर। साइक्लिक ट्राइपेप्टाइड बनाया बेटा मैंने ये। चलिए, which, uh, following tetrapeptide can be represented as. तो मेरे दोस्त एक काम करो, ये थोड़ा सा क्वेश्चन टफ था और अमूमन नहीं होता बच्चों से, मैं बताया तो इसमें, इसमें प्रॉब्लम क्या है। ये यहाँ से तोड़ोगे इसको, पहले देखो कहाँ कहाँ से टूटेगा, ये यहाँ से टूटेगा, ये यहाँ से टूटेगा, एमाइड ग्रुप तोड़ दो ना यार हाइड्रोलिसिस करने पर, ये ग्रुप यहाँ से टूटेगा, दैट्स इट। तो आप मुझे बताओ ये जो हिस्सा है ना, ये वाला हिस्सा जो है, इसमें ये कौन सा ग्रुप है? C H two P H, phenyl, P H मतलब फिनाइल। तो बताइए कौन सा अमाइनो एसिड है? ये आपका फिनाइल एलानिन है, फिनाइल एलानिन है ना बेटा। अच्छा अब एक काम करो, आप ये ग्रुप देखो, ये वाला, ये वाला ग्रुप तोड़ो बीच में से, तो आपको दिख रहा है ये वाला, ये एल्काइल ग्रुप, ये वाला, ये वाला है ना, ये कौन सा ग्रुप है? इसको बोलते हैं आप ल्यूसीन। क्या बोलते हैं बेटा? ल्यूसीन। तो यहां से जो बनेगा ना अमाइनो एसिड्स, ये थोड़ा ब्रेकडाउन मैंने गलत कर दिया थोड़ा सा, इसको बेटा यहां से करता हूं, सॉरी सॉरी, ये यहां से टूटेगा ना, यहां से, सॉरी। तो ये कौन सा बनेगा बेटा? ये बनेगा आइसोल्यूसिन। तो एक काम करते हैं, रेड कलर यूज करता हूं डिस्टिंक्शन करने के लिए, बेटर रहेगा, आपको साफ साफ दिखता रहेगा। यहां से ना, यहां से ये जो हिस्सा आएगा, या ये जो हिस्सा आएगा यहां से, ये आएगा आइसोल्यूसिन का, सॉरी सॉरी ल्यूसिन का, नॉट आइसोल्यूसिन, ल्यूसिन का, ल्यूसिन, ठीक है। और ये दिख रहा है वो ये वाला हिस्सा, यहां से तोड़ोगे ना आप इसको, यहां से तोड़ोगे बेटा हाइड्रोलिसिस करने पर, तो आप ये देखो जरा, आप ये देखो जरा दोस्त कि ये बताओ दिख रहा है आपको एल्काइल ग्रुप, इसको बोलते हैं, यदि जिसके पास ये ग्रुप हो उसको क्या बोलते हैं? एस्पार्टिक एसिड। क्या बोलते हैं बेटा? Aspartic acid. तो बेटा जी ये कहलाता है एस्पार्टिक एसिड, एस्पार्टिक एसिड। और यहां से क्या बनेगा? ये बनेगा टायरोसिन। अब पता है प्रॉब्लम क्या है? पहली बात तो बच्चे जानते नहीं है अल्फा अमीनो एसिड्स को, रटे होते नहीं है, और जिन्होंने रटे भी होते हैं ना उनको फिर एक प्रॉब्लम आती है। अब आप गौर करना है, एनसीईआरटी में जाकर देखना, आपको इनके ना सिंबल मिलेंगे। फिनाइल एलानिन का सिंबल है एफ, ल्यूसिन सिंबल है एल, एस्पार्टिक का सिंबल है डी, सिंबल है इसके एनसीईआरटी के इंडेक्स में दिया हुआ, देखना कभी गौर करें तो आप। टायरोसिन सिंबल है वाई, तो बताओ क्या बनेगा? F L D Y, answer होगा सेकंड, एफ एल डी वाई, है ना। एक, एक बिल्कुल ही आउट ऑफ बॉक्स क्वेश्चन, बच्चों का मोहन पता नहीं होता ये अल्फा अमीनो एसिड्स के बारे में। ओके चलें आगे बेटा।
कीटोज गिव, फिर वही टेस्ट आ रहा है, Seliwanoff test, faster than aldose. Yes, statement सही है, ये शुरू में डिस्कस कर चुका हूं मैं इस, ये क्वेश्चन। कीटोज फास्टर रिएक्शन करते हैं सेलिविनोफ रीजन के साथ, रिसोर्सिनल विद एचसीएल, ये होता है Seliwanoff reagent. Ketose reaction faster करते हैं और एल्डोज रिएक्शन स्लो करते हैं, रेड कलर का सॉल्यूशन बनाते हैं। यदि रिएक्शन फास्टर हुआ तो हम बोलते हैं कीटो शुगर है, रिएक्शन स्लो हुआ तो हम बोलते हैं एल्डो शुगर है। ये कॉन्सेप्ट होता है। रेड कलर का सॉल्यूशन आता है तो एल्डोज कीटोज में डिस्टिंक्शन यूज करते हैं। तो कीटोज से ना, कीटोज से मान लो आपके पास ये एक फ्रक्टोज है, फ्रक्टोज मान लीजिए ये वाला कंपाउंड है, मान लीजिए ये कंपाउंड है fructose C H two O H keto, तो तीन सेंटर कायरल, सारे ओ एच राइट में, नंबर तीन पे ओ एच लेफ्ट में आता है ना यार। तो बताओ जब इसे करो ना आप डिहाइड्रेशन होगा, डिहाइड्रेशन कौन सा एचसीएल के साथ जब डिहाइड्रेशन होता है तो दोस्त कितने कार्बन है ये, C six H twelve O six, तो इसमें चलता है डिहाइड्रेशन और इसमें बनता है फरफ्यूरल, ये वाला फरफ्यूरल, इस, ये फ्यूरेन है, ये फरफ्यूरल है, और यहां पे लगता है सी एच टू ओ एच, इसको बोलते हैं हाइड्रोक्सीमिथाइल फरफ्यूरल। ये कीटोज के साथ रिएक्शन बहुत फास्ट चलता है, वेरी फास्ट। तो ये स्टेटमेंट सही है, बट ये स्टेटमेंट गलत है सेकंड वाला, क्योंकि यहां पर हमें फरफ्यूरल नहीं मिलता है, हमें one two three four five, हमें फाइव पोजीशन में मिलता है फाइव हाइड्रोक्सीमिथाइल फरफ्यूरल। अब यार ये एक यूनिक क्वेश्चन है, ज्यादा परेशान मत हो आप, इतना जितना मैं बताया ना ये पेपर में जो क्वेश्चन है जो डिस्कस किया, इतना ही जाना मोर देन सफिशिएंट है, इसे बियॉन्ड कुछ नहीं आता है, यही आता है बार बार। तीसरी या चौथी बार ये क्वेश्चन आ चुका है और पहले भी मैं डिस्कस कर चुका हूँ। तो यहाँ पर ना ये स्टेटमेंट गलत किस लिए है, क्योंकि इसने सिंपली लिखा है फरफ्यूरल, जबकि हमें मिलता है क्या फाइव हाइड्रोक्सीमिथाइल फरफ्यूरल मिलता है। तो statement A is correct, but statement two जो रीजन है वो इनकरेक्ट है। तो आंसर क्या होगा, third, option third will be the right answer. Okay, आगे चलें बेटा, चलिए दोस्त दोस्त आगे चलते हैं। ये यार बहुत सिंपल क्वेश्चन है, कुछ नहीं यार, ये आपसे क्या पूछ रहा है, आप ना इसकी भाषा में फंसना मत यार, इसकी लैंग्वेज में। The number of peptide linkage, पता है मैं क्या करता हूँ, यदि कभी क्वेश्चन टाइम शॉर्ट पढ़ रहा हो तो मैं तो डायरेक्ट ना ये लाइन पढ़ने के बजाय ना सीधा लास्ट में पूछ देखता हूँ पहले क्या पूछ क्या रहा है, उसके बाद लाइन पढ़ता हूँ मैं क्या होता है, ताकि टाइम सेव हो जाता है कई बार तो यार, है ना। तो स्टार्ट ना अंतिम लाइन से कर लिया करो कभी कभार, टाइम का शॉर्ट हो तो। The number of peptide linkage, कितने पेप्टाइड लिंकेज है पूछ रहा है भैया, तो मुझे पता क्या और आपको क्या पता है, दो अमाइनो एसिड बनता है, है ना, क्या बनता है, मोनोपेप्टाइड, सिंपल पेप्टाइड। तीन अमाइनो एसिड क्या बनेगा, डाइपेप्टाइड। चार अमाइनो एसिड क्या बनेगा, ट्राइपेप्टाइड। पांच अमाइनो एसिड क्या बनेगा, टेट्रापेप्टाइड, है ना। जितने अमाइनो एसिड होते हैं उससे एक कम कर दो उतने पेप्टाइड बनते हैं। तो आप मुझे बताओ कितने अमाइनो एसिड्स हैं, तीन तो ग्लाइसिन है, और दो आपके ल्यूसिन है, पाँच और दो ये है वेलिन, कितने हो? सात, सात मोल वेलिन है, तो सात, सात मोल अमाइनो एसिड्स हैं, तो कितने पेप्टाइड्स होंगे? सिक्स। तो आंसर क्या होगा? सिक्स। ठीक है, और यार आप मुझे बताओ, ये चार क्वेश्चन लिखे हुए हैं, ये क्या लिखा हुआ है? और one of these amino acid is, देखो मैं पहले ही उल्टा पढ़ के चलते हैं, टाइम सेव होगा। अमाइनो एसिड पूछ रहा है भैया, क्या पूछ रहा है? प्रोटीन दिया हुआ है, हाइड्रोलिसिस कर रहा है उसका, और अमाइनो एसिड पूछ रहा है, मिल गया आंसर। यार मुझे बताओ दोस्त, ये कार्बोक्सिलिक एसिड है, इसके रिगार्डिंग ये अल्फा कार्बन है, अल्फा पे एनएच लगा हुआ है, ये पूरा क्या अल्काइल ग्रुप है, तो ये क्या है? अल्फा अमाइनो एसिड है। इनमें से बाकी कोई भी अल्फा अमाइनो एसिड नहीं है, चेक कर लो आप। ये कौन सा है? अल्फा बीटा गामा, ये गामा पे लगा हुआ है। ये क्या है? अल्फा बीटा गामा डेल्टा, ये एनएच कहाँ लगा हुआ है यार? ऑब्वियसली प्रोटीन किससे बनता है यार? अल्फा अमाइनो एसिड से बनता है, तो आंसर क्या होगा? टू। ठीक है, चलो द करेक्ट रिप्रेजेंटेशन। अब बताओ कैसे करोगे इसको आप? दोस्त ऐसा करें, आ, एक काम करो, इसको बनाने के लिए आपको बता, तरीका बताता हूँ मैं। ये ना यहाँ पर ना इसको इवन नंबर एक्सचेंज करो पहले तो आप क्या करो, इवन नंबर एक्सचेंज क्यों करो? क्या कि ताकि इस कायरल सेंटर पे कोई कॉन्फ़िगरेशन चेंज ना हो जाए। इवन नंबर एक्सचेंज करने से कॉन्फ़िगरेशन चेंज नहीं होता है। तो ये रहा, इसको मत छेड़ना, इसको ऐसे पड़े रहने देना, O H H O H H. अब एक काम करते हैं, मैंने ओ एच नीचे लेके आया, ओ एच यहाँ, तो सी एच ओ यहाँ चला गया। अब सी एच ओ यहाँ और एच यहाँ, ओके कर दिया नंबर एक्सचेंज। अब बताओ एक काम करना, ये ओ एच ग्रुप है ना लोन पेयर, ये यहाँ अटैक मारेगा एल्डिहाइड पे और रिंग, रिंग बनाएगा वन टू थ्री फोर फाइव, और ये सिक्स मेंबर रिंग बन जाएगा यार। तो दोस्त ऐसा करना, अब आप एक काम करना, सिक्स मेंबर रिंग बनेगा। अभी कितने सेंटर कायरल दिख रहे हैं आपको? एक दो तीन चार। अब यहाँ पर अटैक करेगा ना ये वाला, तो सेंटर पाँच कायरल बन जाएँगे। बताऊँ कैसे? देखो पहले इसको लिखो, पहले आप इसको, एक इसको, ये वाला, आ, समझो मेरी बात को यार, just minute, just minute, pen कहाँ गया? ये रहा। ये ओ एच, एक मिनट रुकना बेटा, O H, O H, H, C H two O H. अब ये वाला हिस्सा तो वही है यार, ये वाला हिस्सा दिख रहा है आपको, ये वाला हिस्सा, ये रहा, नजर आया? अब बताओ ये क्या बनेगा, ये क्या बनेगा, ये बन जाएगा एच ओ एच। तो इसमें ना यहां पर एच ओ एच आएगा, हो सकता है ओ एच इधर आ जाए, हो सकता है ओ एच इधर आ जाए, मर्जी आपकी, कहीं भी लगा सकते हो आप। अब एक काम, एक काम करो, ऑप्शन टैली करो आप, आपको डायरेक्ट आंसर मिल जाएगा। अब हमें पता क्या है, हमें पता है ये, ये लगेगा अप और ये लगेगा डाउन, ये लगेगा अप, ये लगेगा डाउन। तो अब चेक करना अप में क्या क्या आएगा। Number one two three, one two three four five, तो बताओ टू और थ्री पे ओ एच अप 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 है यहां पर, तो ये रहा वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। चेक करो टू थ्री पे ओ एच अप है, टू थ्री पे ओ एच अप है, और फोर पे ओ एच डाउन है, फोर पे ओ एच डाउन है, फाइव पे सी एच टू एच अप है, फाइव पे सी एच टू एच अप है। नजर आया? तो आंसर कौन सा होएगा, सेकंड वाला। इसका मतलब वन पे ये ओ एच है ना, ये कहां लगाया हुआ है, डाउन लगाया हुआ, डाउन, यानी कि ये ओ एच इन्होंने इधर लगाया हुआ है, एच इधर लगाया हुआ है, तो आंसर सेकंड हो जाएगा। कुछ आया समझ में? चले चलो बेटा आगे चलते हैं, थोड़ा सा चैप्टर ही ऐसा है, कॉम्प्लेक्स चैप्टर है। चले इस पे चले, एक काम करना यार, इस क्वेश्चन करने के लिए ना आप एक ट्रिक याद रखना, ट्रिक। तुम्हें एक ट्रिक बताता हूं, एक छोटा सा ट्रिक। ट्रिक का नाम पता क्या है? डिज, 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 डी आई जेड, डिज। ये क्या है? पॉलीसेकेराइड को यदि कन्वर्ट करना हो डाइसेकेराइड में, डाइसेकेराइड में तो यूज करते हैं डायस्टेज। डायस्टेज को कन्वर्ट करना हो मोनोसेकेराइड में तो यूज करते हैं इन्वर्टेज। और इसको कन्वर्ट करना हो आपको CO2 के अंदर तो यूज करते हैं जाइमेज। बस ये पॉलीसेकेराइड को मोनोसेकेराइड में, मोनो को सॉरी पॉली को डाई में, डाई को मोनो में, मोनो को CO2 के अंदर। ट्रिक क्या नाम है? डिस। बस इसको फॉलो करो, आपको आंसर मिल जाएगा। तो मैं आपको डायरेक्ट आंसर के थ्रू बता देता हूँ, जल्दी हो जाएगा इस क्वेश्चन को। आंसर इसका थर्ड दिया हुआ है, यानी कि अब चेक करना एक बार, ए का थ्री, सुक्रोज ये रहा थ्री, ये वाला इन्वर्टेज दिया हुआ है। चेक करना, डाइसेकेराइड जाएगा मोनोसेकेराइड में, डाइसेकेराइड जाएगा मोनोसेकेराइड में, कौन करेगा? इन्वर्टेज। आंसर आ गया। और फिर आपको दिया हुआ है बी का वन, ये रहा, सॉरी ग्लूकोज मोनोसेकेराइड जाएगा CO2 के अंदर, मोनोसेकेराइड जाएगा CO2 के अंदर, ये प्लस इथाइल अल्कोहल है ना, इथाइल अल्कोहल क्या आएगा? जाइमेस। ये भी आंसर आ गया।
पॉइंट पता लगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? और इस पे चलते हैं लास्ट, ये स्टार्च जाएगा मोनोसैकेराइड में, यानी कि पॉलीसेकेराइड जाएगा मोनो माल्टोज में, तो इसका आंसर क्या आएगा? फोर्थ, डायस्टेज। ये रहा, ये भी ऑप्शन आ गया। और खैर ये तो पता ही है पेप्सिन क्या करता है, हमारे इंटेस्टाइन में जो स्टमक में जो एंजाइम्स होता है, डाइजेस्टिव जूस में होता है पेप्सिन ट्रिप्सिन, वो प्रोटीन्स को पचाते हैं और अमाइनो एसिड में कन्वर्ट करते हैं पेप्सिन। ठीक है, आगे चलें। चलिए मिथायोनिन और सल्फोन, आपका मिथायोनिन और आपको होगा सिस्टीन, इन दोनों में सल्फर होता है। रटना पड़ेगा, सारे अल्फा अमीनो एसिड स्ट्रक्चर रटने पड़ेंगे। आपको बता देता हूं, ये एल्काइल ग्रुप होना तो उसको बोलते हैं मिथायोनिन, ओके, और sorry cysteine, cysteine, sorry cysteine, और बेसिकली एक क्या कहते हैं, और यदि ये वाला ग्रुप हो तो बोलते हैं मिथायोनिन। तो ये दो अमीनो एसिड होते हैं जिनमें सल्फर होता है, मिथायोनिन। मैटर ऑफ फैक्ट है, सारे अल्फा अमीनो एसिड आपको याद होने चाहिए यार, मैं तो इनका आंसर बता रहा हूं, अदरवाइज आपको याद सारे होने चाहिए। ओनली वन बेसिक ग्रुप। या एक बात बताओ, कौन कौन से बेसिक अमीनो एसिड होते हैं? तीन होते हैं, हिस्टिडीन, आर्जिनिन, लाइसिन। तो ये बेसिकली हमारा अल्फा अमीनो एसिड है ये वाला। तो आर्जिनिन, लाइसिन और हिस्टिडीन, ये तीनों क्या होते हैं? बेसिक अमीनो एसिड होते हैं। बेसिक अमीनो एसिड्स मतलब क्या है, ये एक बेस है और ये एक एसिड है, तो नेट ट्वेल्व में क्या हो गया? न्यूट्रल हो गया। इसको बेसिक का बोलेंगे जब इसके अंदर भी एक बेसिक ग्रुप होगा ना, जब इसके अंदर बेसिक ग्रुप होगा, है ना, तो हम बोलेंगे ये बेसिक अमीनो एसिड्स है। और जब ऐसा बेसिक अमीनो एसिड होता है ना, वो कौन से होते हैं? वो तीन होते हैं। कौन कौन से? हिस्टिडीन, आर्जिनिन, एलाइसिन, ये तीन हमारे बेसिक अल्फा अमीनो एसिड होते हैं। तो आंसर क्या होगा? एस्पार्जिन, जिसके अंदर एक ही एनएच ग्रुप प्रेजेंट होता है, बाकी के अंदर दो, एक से ज्यादा बेसिक ग्रुप होते हैं। सेम क्वेश्चन तीसरी बार रिपीट हो रहा है। आ, कौन सा टू डिग्री और थ्री डिग्री को स्टेबलाइज नहीं करता है? तो सॉरी, ये प्रॉक्सी लिंकेज नहीं होते हैं। बाकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो, वंडर फोर्सेज हो या सल्फर डाइसल्फाइड लिंकेज हो, सब लिंकेज होते हैं। ये पेरोक्सी लिंकेज नहीं होता है प्रोटीन्स के अंदर, है ना। हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, वंडर फोर्सेज होते हैं, डाइसल्फाइड लिंकेज भी होते हैं। चलें आगे चलें बेटा।
ये क्वेश्चन देखो आप, ये दिया आपको ग्लाइसिन, आप मुझे बताओ रिएक्शन कराओगे रेड फॉस्फो Cl2 के साथ तो क्या बनेगा, ये बनेगा आपका कंपाउंड, अल्फा पोजीशन में हो जाएगा हेलोजनेशन, ये बनेगा सेंटर कायरल और प्रोडक्ट बनेगा रेसिमिक मिक्सचर। तो इस क्वेश्चन पढ़ो आप, क्या बना कायरल कार्बन इसके अंदर? यस, कायरल कार्बन बना इसके अंदर। तो बताओ ये स्टेटमेंट सही है क्या? हाँ स्टेटमेंट सही है, कायरल कार्बन बनता है जब आप रिएक्शन करते हो ग्लाइसिन का रेड फॉस्फो Cl2 के साथ, तब कायरल सेंटर बनता है। ओके ओके दोस्तों आगे चलें, इसमें थोड़ा सा और देखते हैं। आया लगातार तीन बजे से पढ़ा रहा हूँ, non stop back to back, तीन चालीस पे लगातार क्लास, लगातार तीन चालीस से साढ़े आठ, बीच में एक घंटे का ब्रेक लिया, फिर वापस पौने दस स्टार्ट हो गए। तो लगातार बोलना थोड़ा डिफिकल्ट हो रहा है, बट ठीक है, अब तो क्वेश्चन खत्म होने वाले हैं, तीन चार क्वेश्चन पेंडिंग है। A molecule with two chiral carbon is, ये स्टेटमेंट बताओ आप, ये तो पूरा पूरा कोटा जानता है, ये स्टेटमेंट कितना गलत है, कैसे आप बताओ। मैंने लिखा मॉलिक्यूल लिखा मैंने, सपोज ये वाला लिखा, सेंटर दो कायरल है तो सब है ना, बताओ क्या होगा, ये दोनों आर आर हो सकते हैं, दोनों एस एस हो सकते हैं, ये आर और ये एस हो सकता है। तो बताओ ये तो क्या होंगे, इनेंशियोमर्स मिरर इमेज हो जाएंगे, और ये क्या होगा, मीजो, ये मीजो कंपाउंड होगा, इंटरनल कैंसिलेशन प्रेजेंट होगा इसके अंदर। तो ऑब्वियसली जब दो सेंटर कायरल होंगे तो क्या कंपाउंड हमेशा ऑप्टिकली एक्टिव होगा क्या? नहीं, कोई गारंटी नहीं है भैया, मीजो भी तो हो सकता है। तो ये जो स्टेटमेंट है ना टू, ये गलत है, रीजन टू, बट ये सही है। तो आंसर क्या होगा, second, A is true but R is false. Okay दोस्त, चलिए आगे चलते हैं, ठीक है, चलिए। और यार इसमें ना आपको एक, एक अच्छा क्वेश्चन है ऐसे तो, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ऐसे तो, मतलब बारीक क्वेश्चन है, अच्छा ठीक है, एक बारीक क्वेश्चन है। टोलेंस, फेलिंग्स और बेनेडिक्ट एक बिरादरी के सदस्य हैं, एक बिरादरी के, यानी कि एल्डिहाइड को करते हैं ऑक्सीडाइज, है ना, माइल्ड ऑक्सीडाइज एजेंट होते हैं, अल्कलाइन सॉल्यूशन होता है, मीडियम बेसिक होता है इनका, और ये माइल्ड ऑक्सीडाइज एजेंट होते हैं और एल्डिहाइड को ऑक्सीडाइज करते हैं। अच्छा, आपने पढ़ा भी होगा, जब किसी से पढ़ा होगा, तो एल्डिहाइड के अलावा ऐसे कौन कौन से ग्रुप्स हैं जिनको ये ऑक्सीडाइज करते हैं? तीन ग्रुप्स होते हैं, कौन कौन से? एल्डिहाइड के अलावा एक होता है फॉर्मिक एसिड, दूसरा हेमिएस्टर लिंकेज और तीसरा अल्फा हाइड्रोक्सीकीटोन। याद होगा ना यार। तो मुझे एक बात बताओ, कार्बोहाइड्रेट केमिस्ट्री में किस फंक्शनल ग्रुप की इंपॉर्टेंस है? हेमिएस्टर लिंकेज की। और हेमिएस्टर लिंकेज होता क्या है? एक कार्बन पे जब एक अल्कोहल हो और एक ईथर हो, उसको क्या बोलते हैं? हेमिएस्टर लिंकेज बोलते हैं। तो भैया ये, ये जो है ना ऑक्सीजन एजेंट क्या करेंगे, इसका कर देंगे ऑक्सीडेशन, किसका है? हेमिएस्टर लिंकेज का। तो आप मुझे बता दो कि भली टोलेंस हो, भली फेलिंग्स हो, भली बेनेडिक्ट्स हो, तो ये जो कलर आता है ना, ये पता ना बेनेडिक्ट होता क्या है? बेनेडिक्ट का ब्लू कलर का कॉम्प्लेक्स होता है, रेडिश ब्राउन कलर देता है, क्यूप्रस ऑक्साइड का रेडिश ब्राउन कलर देता है बेनेडिक्ट सॉल्यूशन। या फेलिंग भी क्या होता है, ब्लू कलर का सॉल्यूशन होता है, और जब रिएक्शन करता है, ऑक्सीडाइज करता है, तो खुद क्यूप्रस ऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाता है, रेडिश ब्राउन का कलर आता है, है ना, पता होगा आपको शायद, कलर नहीं पीपीटी आता, सॉरी। तो आप मुझे बताओ विच विल नॉट प्रोड्यूस, मतलब किसके अंदर हेमिस लिंकेज नहीं होगा? ग्लूकोज में होता है साइक्लिक स्ट्रक्चर में, माल्टोज में भी होता है एक हेमिस लिंकेज एस्टर, सुक्रोज में नहीं होता, सुक्रोज में दो एस्टर लिंकेज होते हैं, ठीक है। राइबोज में, अरे राइबोज यार ये दोस्त ये वाला जो राइबोस आरएनए के अंदर होता है, ये रहा ये रहा ये रहा ये रहा दोस्त, घबराते क्यों, ये O H O H O H C H two H, तो बताओ दिख रहा है आपको हेमिस लिंकेज, ये रहा एक ईथर एक अल्कोहल, तो राइबोज में भी होता है। अब बताओ यदि मैं टू डीऑक्सी राइबोस करता हूं तो यहां पर OH को हटा के मैं कर दूंगा H कर दूंगा, तो क्या बन गया टू डीऑक्सी राइबोस, इसमें भी हेमिस लिंकेज होता है। अमाइलोज, अमाइलोज में क्या होता है बेसिकली, अमाइलोज किसमें आता है यार, स्टार्च में आता है। स्टार्च क्या होता है, पॉलीसैकेराइड होता है, और पॉलीसैकेराइड क्या होता है, नॉन रिड्यूसिंग होते हैं। पता है सब बातें भाई, बहुत सारी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन बता रहा हूँ आपको मैं। ये तो कल परसों चैप्टर पढ़ाओ या हफ्ते पहले पढ़ाओ तो आपको सारी बातें समझ में आएंगी, नहीं तो ऊपर से या नीचे से निकलेंगे भैया। तो दोस्त कोई बात नहीं, रिवाइज करते हैं फटाफट। कौन से शुगर के पास रिड्यूसिंग हेमिस लिंकेज होता है, मेरी बात सुनो सिखाता हूँ। सारे मोनोसैकेराइड में होता है, ऑल मोनोसैकेराइड सब में होता है हेमिस लिंकेज, सभी मोनोसैकेराइड में। डाइसैकेराइड में ना माल्टोज और लैक्टोज के पास होता है, सुक्रोज के पास नहीं होता है हेमिस लिंकेज, और पॉलीसैकेराइड में किसी के पास नहीं होता है। तो फिर बताओ, फिर से बताओ, हेमिस लिंकेज किसके पास होता है? सभी मोनोसैकेराइड के पास होता है, और डाइसैकेराइड में सिर्फ माल्टोज और लैक्टोज के पास होता है बस, और किसी के पास नहीं। तो ये सब क्या होंगे, रिड्यूसिंग होंगे। तो ये क्या है, ये नॉन रिड्यूसिंग है, तो आंसर, और ये तो डाइसैकेराइड है, हेमिस लिंकेज होगा, तो आंसर होगा टू। तो शायद इसमें टाइपिंग में आंसर गलत लिखा हुआ है, बट इसका आंसर टू होगा, इसका टू ही दिखा हुआ है। ओके चलो, alanyl, alanyl, glycyl, phenyl alanyl and isoleucine, ये चार दिए हुए हैं अमाइनो एसिड मुझे, चार दिए हुए हैं यार। पूछ रहा है कितने sp2 हाइब्रिडाइज होंगे इसके अंदर। आप दोस्त मैं बताओ sp2 हाइब्रिडाइज क्या, कार्बन पूछ रहा है, sp2 हाइब्रिड कार्बन। तो एक काम करो ना यार, सिंपल सी बात है, चार अमाइनो एसिड दिए हुए हैं, तो एक काम करो simple, NH2 CH R1 CO NH CHR2, just minute बेटा, CONH CHR3 C O N H C H R four C U H. ये बेटा ये क्या है, ये आपका है टेट्रापेप्टाइड। तो आप मुझे बताओ इसमें कितने कार्बन आपको दिख रहे हैं sp2 वाले? ये दिख रहा है, ये दिख रहा है, ये दिख रहा है और ये दिख रहा है, दिख रहे हैं चार कार्बन sp2। और ये ना फिनाइल एलानिन क्या होता है, फिनाइल आ, ये होता है ना, या सी एच टू के पास लगा हो, ये फिनाइल ग्रुप लगा हो, ये फिनाइल एलानिन होता है। तो इसके बाद छह sp2 कार्बन भी है ना, इसके पास भी तो छह sp2 कार्बन है यार। तो छह ये हो जाएंगे, चार ये हो जाएंगे, छह और चार दस। कितना गंदा क्वेश्चन है यार, कुछ और नहीं मिला इनको पूछने के लिए। तो दस sp2 कार्बन आएंगे। देखा, मतलब कि पागलों तरह कुछ भी पूछ लेते हैं ये। वो कहते हैं हम JEE Main ले रहे हैं, है ना, बच्चों तुमने जान निकाल रखी है। चलो कोई बात नहीं, आगे चलते हैं अब। ये लास्ट क्वेश्चन मेरे ख्याल से, वाह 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 क्या बात है, है ना। तो यार मैंने सारे क्वेश्चन ले लिए 2020, 21, 22, 23 के, कोई क्वेश्चन नहीं छोड़ा। आज 2024 के क्वेश्चन नहीं लिए यार, सॉरी। आर्जिनिन, एक बार गोली मारो आर्जिनिन को, ऑप्शन पढ़ लो पहले, जल्दी समझ में आ जाएगा। Solid, more than PK value, high melting point, high solubility benzene. मेरे ख्याल से कोई स्ट्रक्चर जाने की जरूरत भी नहीं है आपको। वैसे बता दूंगा स्ट्रक्चर अलग बात है, स्ट्रक्चर जाने की जरूरत क्यों नहीं है, क्यों? क्योंकि आपको पता है जितने भी अल्फा अमाइनो एसिड्स होते हैं जो नेचर में मिलते हैं, है ना, सारे के सारे क्या बनाते हैं, ज्विटर आयन फॉर्म में पाए जाते हैं। किस फॉर्म में बेटा? ज्विटर आयन फॉर्म में, है ना। तो ये क्या होता है, आ, ये एसिड हुआ, ये बेस हुआ, आपस में क्या करेंगे, प्रोटॉन का आदान प्रदान, ये देगा ये लेगा, ये बनेगा NH3 प्लस, ये बनेगा C माइनस। तो ये क्या कहलाता है, ज्विटर आयन, स्वीटर नहीं, ज्विटर आयन। और जो जि, जितने भी अल्फा अमाइनो एसिड होते हैं ना नेचर में, आप सोचो देखो ना, ये cation anion, cation anion, cation anion आपस में ना आयनिक इंटरेक्शंस करेंगे, और क्योंकि आयनिक इंटरेक्शन करेंगे ना तो बहुत ही क्लोजली पैक्ड होंगे, सॉलिड फॉर्म में पाए जाएंगे, और इनका मेल्टिंग पॉइंट बहुत हाई आएगा, क्योंकि बहुत ही क्लोजली इंटर आयनिक इंटरेक्शंस इनके बीच में, वो भी बहुत स्ट्रॉन्ग वाली। तो व्हाइट ये सॉलिड पाउडर्स होते हैं, ये मार्केट में आता है ना, प्रोटीन के सप्लीमेंट आते हैं, वो बेसिकली ये ज्विटर आयन होते हैं। अल्फा अमाइनो एसिड ज्विटर आयन फॉर्म में पाया जाता है, पानी में घुल जाता है। आप छोटे बचपन में, छोटे होते हुए बचपन में आपने प्रोटीन एक्स का पाउडर पिया भी होगा, प्रोटीन एक्स। और प्रोटीन एक्स होता क्या है, बेसिकली अल्फा अमाइनो एसिड्स होते हैं, पाउडर फॉर्म में होता है, इनका मेल्टिंग पॉइंट हाई होता है, वाटर में सोल्यूबल होते हैं। तो इस सारे अल्फा अमाइनो एसिड की खास बात हो, होती है। आर का नीचे कुछ भी हो, आर भली मिथाइल हो तो एलानिन है, आर यदि हाइड्रोजन है तो ग्लाइसिन है, उससे क्या फर्क पड़ता है, सारे alpha amino acids zwitter ion form में एग्जिस्ट करते हैं, वाटर सोल्यूबल होते हैं, क्रिस्टलाइन सॉलिड होते हैं। तो और ये बताओ वाटर सोल्यूबल होते हैं क्या, बेंजीन में घुलते हैं क्या? अरे नहीं यार, नमक तो पानी में घुलता है, नमक तो सोल्ट है ना, तो ये सेम कहानी है, ये भी आयंस है ना यार, पानी में घुलेंगे, बेंजीन में थोड़ी घुलेगा यार। तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा ये वाला, बाकी सब स्टेटमेंट सही है। More than one PK value, यानी कि इसमें दो ग्रुप आएँगे जो एसिडिक होंगे, H प्लस दे सकते होंगे, दैट्स इट। तो answer fourth will be incorrect. तो मेरे ख्याल से दोस्त ये हुआ हमारा सेशन कंप्लीट, क्या बात है, है ना। ओके बच्चों, ओके बाय, गुड नाइट।